A very very good afternoon. <coughs> So, uh, सुबह के वैसे बारह बज रहे हैं तो बच्चों को लगता है कि मॉर्निंग बोले या गुड आफ्टरनून बोले। सो गुड आफ्टरनून हो चुका है हमारा, ठीक है। हालांकि बाहर बहुत ही प्यारा मौसम हो रहा है, बारिश वगैरह आ रही है यहाँ पे तो, और बहुत ही क्या कहते हैं मतलब ऐसा हो रहा है कि किसी के साथ घूमने फिरने जाएं, बट लेकिन कोई बात नहीं, ठीक है, पढ़ाई लिखाई भी ज़रूरी है, बाद में घूम फिर लेंगे आराम से। Good morning Yogesh, good morning Pawan, Sanjana. चलो जी, सो, uh, जल्दी से एक बारी क्लास वगैरह शेयर कर दीजिए, उसके बाद अपना हम सेशन की प्रिपरेशन शुरू करते हैं, ठीक है। Good morning Pawan, good morning, good morning. So आज जैसे कि मैंने आपको कहा था कि body fluids and circulation जो चैप्टर है हमारा, उसके हम लोग क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे, और जो टॉपिक्स हमारे कुछ रह गए थे, हार्ट वाला जो टॉपिक था, वो क्वेश्चंस की हेल्प से उसको और अच्छे तरीके से समझ लेंगे एंड फिगर आउट कर लेंगे, ठीक है। मैं, अ, यहाँ पे कुछ एक पीछे ना पीपीटी ओपन कर लेता हूँ, ताकि इफ इन केस मेरे को अगर आप लोगों को समझाना हो तो दिक्कत ना हो, है ना। मेरे को कुछ स्ट्रक्चर ड्रॉ करना हो तो अपना आराम से हम लोग स्ट्रक्चर वगैरह ड्रॉ कर लें। सो यहाँ पे एक नोट हम ओपन कर लेते हैं, वहाँ पे मैं आराम से कुछ जो भी मेन पॉइंट्स लिखने होंगे वो लिख दूंगा, एंड कोई डायग्राम अगर ड्रॉ करना है तो वो हम ड्रॉ कर देंगे। चलो जी, so <clears throat> good morning Amar, good morning, good morning. और मतलब वही बात है, कन्फ्यूजन हो जाती है ना कि गुड मॉर्निंग बोले गुड आफ्टरनून बोले, वैसे तो आफ्टरनून हो चुका है बट कोई बात नहीं। Arvind good afternoon. सो शुरू करें, थोड़े कुछ बच्चे और हमारे जो दिख जाते हैं, ठीक है, रेगुलरली जो बच्चे आते हैं उनका थोड़ा वेट कर लेते हैं एंड उसके बाद फिर शुरू करते हैं क्लासेस अपनी। चलो, सो, <clears throat> हम लोग आज जो बात करेंगे बेसिकली इट्स रिगार्डिंग क्या कहते हैं दी क्वेश्चंस ऑफ हमारे जो दे रखे हैं, ठीक है। अ, उम्मीद करते हैं कि अच्छे से विजिबल है, इसको और जूम करने की ज़रूरत नहीं है I guess, ठीक है। और टॉपिक वाइज क्वेश्चन करेंगे हम लोग, देखेंगे कि पहले जो हमारा ब्लड वाला टॉपिक है उससे रिलेटेड कौन-कौन से क्वेश्चंस बनते हैं, एंड यहाँ पे सारे के सारे क्वेश्चंस जो हैं प्रीवियस ईयर की है। ये जो पीडीएफ है आप लोगों के साथ इसको मैं शेयर कर दूंगा, तो परेशान मत होना, ठीक है। पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगी, इस पीडीएफ में पूरे चैप्टर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आप लोगों के सामने दिख जाएंगे, ठीक है। चलो जी, तो अब यहाँ पे let's start with the first question. जो फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने दे रखा है, इस फर्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया है कि person with A B blood group जो होते हैं आर कॉल्ड यूनिवर्सल रेसिपिएंट्स, ठीक है। तो जिनका ब्लड ग्रुप ए बी होता है वो हमारे यूनिवर्सल रेसिपिएंट्स कहलाते हैं। Now the reason is this is due to absence of antigen A and B on the surface of RBC.
Absence of antigen A and B in plasma, presence of antibody anti A and anti B on RBC या absence of antibodies A and B in plasma. So इसका क्या रीजन होगा, हमारे जो ए बी होते हैं why they are called universal donor, ये आप लोगों को बताना है, ठीक है। सो, मुझे लगता है कि इसमें कुछ दिक्कत होगी नहीं खास, काफी आसान क्वेश्चन है हमारा। पेन हम निकाल लेते हैं, जी हाँ, ओके। सो, अगर आप लोगों को आइडिया होगा तो मैंने आप लोगों को बताया था, अगर किसी का ब्लड ग्रुप ए होता है तो क्यों होता है, क्योंकि <coughs> उसकी आरबीसी के सरफेस पे वो एंटीजन प्रेजेंट होता है। यानी कि अगर किसी का ब्लड ग्रुप अगर हम बोलें कि भैया ए है, ठीक है, तो इसके सरफेस पे, इसके आरबीसी की सरफेस पे, इसके आरबीसीज जो हैं, ठीक है, उसकी सरफेस पे एंटीजन प्रेजेंट है। एंटीजन प्रेजेंट है कौन सा, एंटीजन प्रेजेंट है ए, तो इसलिए इसका ब्लड ग्रुप ए होगा। अगर बी है किसी का ब्लड ग्रुप तो इसकी सरफेस पे बी एंटीजन होता है, ठीक है। और अगर हमारा क्या कहते हैं ए बी है तो दोनों एंटीजन होते हैं, ए और बी दोनों एंटीजन होते हैं। और अगर किसी का ब्लड ग्रुप ओ है तो कोई भी एंटीजन नहीं होता, नो एंटीजन, ठीक है। अच्छा जी, दूसरी बात मैंने बताया था कि अगर किसी की सरफेस के ऊपर एंटीजन हमारा कौन सा है, अगर जो एंटीजन प्रेजेंट होता है उसके अपोजिट प्रेजेंट होती है एंटीबॉडी, ठीक है, उसके अपोजिट होती है एंटीबॉडी, तो यहाँ पे एंटीबॉडी बी होगी, यहाँ पे एंटीबॉडी बी होगी, इसके पास एंटी ए होती है। अब यहाँ पे दोनों एंटीजन्स हैं तो यहाँ पे no antibody, okay, no antibody, और यहाँ पे कोई भी एंटीजन नहीं है तो यहाँ पे दोनों होती हैं, ए और बी दोनों एंटीबॉडी होती है। सो, क्योंकि हमारे ब्लड ग्रुप ए बी वाले जो लोग होते हैं उसके पास कोई भी एंटीजन नहीं होता है, सॉरी कोई भी एंटीबॉडी नहीं होती है प्लाज्मा में, so there is no one to fight. Antibody एक तरीके से आपकी बॉडी के लिए बॉडीगार्ड है, ठीक है। सो प्लाज्मा में ए और बी एब्सेंट, बहुत बढ़िया शिवराज, ठीक है। ट्वेल्थ की क्लास कब होगी बेटा? देखो सुनो, हम लोग नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं अभी, मैंने क्या कहते हैं ह्यूमन फिजियोलॉजी एक यूनिट उठाई है, ठीक है। जब हमारा ये खत्म हो जाएगा उसके बाद हम ट्वेल्थ के भी चैप्टर्स उठाएंगे, तो इसमें सारे चैप्टर्स हम लोग कवर करेंगे, ओके। सो आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, एब्सेंस ऑफ एंटीबॉडीज जो है हमारी एंटी ए और anti B in plasma, antibodies हमारी प्लाज्मा में प्रेजेंट होती हैं, ये बात भी ध्यान रखना है। और एंटीजन्स जो होते हैं हमारे, they are present on the surface of RBCs, ये बात भी याद रखनी है, ठीक है। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे हम लोगों को जो दे रखा है क्वेश्चन नंबर टू। अच्छा, इस पीडीएफ में सॉल्यूशंस भी हैं तो बाद में आप इसको आराम से रीड कर सकते हैं, पीडीएफ में आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। अब इस क्वेश्चन में पूछा गया है next question, question number two, which enzyme is responsible for the conversion of inactive fibrinogens to fibrin? कौन सी एंजाइम है जो इनएक्टिव फाइब्रिनोजन को फाइब्रिन में कन्वर्ट करती है?
तो इसका भी हम लोगों ने कल डिस्कशन करा था कि थ्रोम्बोकाइनेस एक कॉम्प्लेक्स बनता है, वो प्रोथ्रोम्बिन को कन्वर्ट करता है थ्रोम्बिन में, ठीक है, एंड थ्रोम्बिन जो होता है वो कन्वर्ट करता है फाइब्रिनोजन को फाइब्रिन में। याद है, जिसको अगर इसके बारे में आइडिया नहीं है आप लास्ट वाला लेक्चर देख सकते हो जो हम लोगों ने कल ही लेक्चर करा है इसी सेम चैनल पे सेम टाइम पे, आपको वहां पे दिख जाएगा, ठीक है। सो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? बहुत बढ़िया शिवराज जी, ओके। सो थ्रोम्बिन यहाँ पे हमारा आंसर आ रहा है, थ्रोम्बिन हमारा करेक्ट चॉइस है। अगर यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाता कि भैया देखिए बताइए ऐसी कौन सी एंजाइम है, ठीक है, जो कन्वर्ट करती है किसको, जो कन्वर्ट करती है बेसिकली प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में, प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में, ऐसा कौन सा कॉम्प्लेक्स है या सब्सटेंस है जो प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में कन्वर्ट करता है, <coughs> तो उस केस में आपका आंसर आता क्या, थ्रोम्बोकाइनेस, थ्रोम्बोकाइनेस, ठीक है। तो छोटा सा ब्लड क्लॉटिंग का एक चार्ट मैंने आप लोगों को दिखाया था लास्ट लेक्चर में, वही यहां पे काम करेगा। आंसर के साथ पीडीएफ इसलिए लाए हैं ताकि आप लोगों को क्या कहते हैं थोड़ा आइडिया लगते रहे, अगर कहीं पे कोई कंसेप्चुअल नॉलेज की दिक्कत आए तो आप लोगों को वहां पे आंसर्स भी दिखते रहे, तो हम उसको भी डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। लेकिन आप लोग आंसर पे ध्यान मत दीजिए, देखो दिल पे हाथ रख के सही आंसर दो, ठीक है, बिना देखे हुए। तुम खुद सोचो ना कि मतलब, इसलिए मैं तुम लोगों को ना आंसर नहीं दिखा रहा हूँ, नीचे कर रखा है मैंने, ठीक है। अगर कोई क्वेश्चन होगा तो उसका आंसर मैं दिखाऊंगा नहीं। सो द रीजन इज कि मतलब मैं चाहता हूँ कि तुम खुद से आंसर दो, तुमको पता होना चाहिए कि यार ये क्वेश्चन मैं सॉल्व कर पा रहा हूँ या नहीं कर पा रहा, ठीक है। एंड सेम पीडीएफ मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा तो आप इसको बाद में रीड कर सकते हैं, ओके। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, दैट इज क्वेश्चन नंबर थर्ड। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड में क्या पूछा गया है इसके बारे में जरा डिस्कशन कर लेते हैं। ये क्वेश्चन नंबर थर्ड आप लोगों के सामने है। इसमें आप लोगों को ब्लड के सेल्स दे रखे हैं, इओसिनोफिल्स, बेसोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स और लिम्फोसाइट्स, और यहाँ पे दे रखा है इसका function immune, phagocytosis, release histamines, destructive enzymes या रिलीज ग्रैनुअल्स कंटेनिंग हिस्टामिन्स, ठीक है। सो क्या यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा? बेसोफिल्स का क्या फंक्शन होता है, इओसिनोफिल्स का क्या फंक्शन होता है, उसके हिसाब से आप लोगों को इसको मार्क करना है, ठीक है। चलो जी बताओ इसका आंसर बताओ। यहाँ पे मैंने आंसर शो नहीं करा है, ठीक है, नहीं आप लोगों को आंसर दिख रहा है, तो जल्दी से इसका बताइए क्या करेक्ट आंसर होगा। देखो मेरे को होता है ना कि जब हम मैच द कॉलम कर रहे होते हैं तो सबसे आसान वाली जगह से शुरुआत करते हैं। मेरे को पता है कि जो न्यूट्रोफिल्स होते हैं उनका फंक्शन क्या है, फैगोसाइटोसिस का है, तो सी के साथ सेकंड आएगा। सी के साथ सेकंड हम लोगों को दे रखा है ऑप्शन नंबर ए में और ऑप्शन नंबर डी में, ठीक है। अच्छा एक और चीज चेक कर लेते हैं, लिम्फोसाइट्स हमारे इम्यून रिस्पॉन्स में पार्टिसिपेट करते हैं, तो डी के साथ फर्स्ट हमें दे रखा है सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन नंबर डी में। तो आप इस तरीके से इसको सॉल्व करे करो। बहुत बढ़िया शिवराज, सही आंसर है हमारा, कोई दिक्कत नहीं है।
हो गया, ठीक है। बाकी हमारा बेसोफिल्स जो होते हैं उनका क्या फंक्शन है, वो रिलीज करते हैं हिस्टामिन्स, एंड हमारा जो इओसिनोफिल्स होते हैं ये रिलीज करते हैं हिस्टामाइनेस डिस्ट्रक्टिव एंजाइम्स। अगर हमारी बॉडी के अंदर हिस्टामिन रिलीज हुआ है तो उसको डिस्ट्रॉय करते हैं, जो एलर्जिक रिएक्शंस होते हैं उसके दौरान ये हेल्प करते हैं। बेसोफिल्स हिस्टामिन को रिलीज करते हैं, ठीक है। तो डी आंसर यहाँ पे हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, question number fourth. Question number fourth में आप लोगों से पूछा गया है कि which of the following gastric cells जो होते हैं इनडायरेक्टली हेल्प इन एरिथ्रोपोइसिस। अगर किसी को एरिथ्रोपोइसिस नहीं पता है तो बता दूं, एरिथ्रोपोइसिस का मतलब होता है फॉर्मेशन ऑफ, uh, आरबीसीज, ठीक है। सो कौन सा हमारा गैस्ट्रिक सेल है जो आरबीसीज के फॉर्मेशन में हेल्प करता है इनडायरेक्टली? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। दो चैप्टर्स का यहाँ पे नॉलेज हम लोगों को कनेक्ट करना है। आइडिया दे देता हूं मैं, एक हमारे क्या कहते हैं डाइजेशन एंड अब्जॉर्प्शन, और यहाँ पे हमारा सर्कुलेशन। आप लोगों को याद होगा कि स्टमक में हमारे एक सेल थे, ठीक है। <coughs> कौन से सेल्स थे? Parietal cells. पराइटल सेल्स हम लोगों के एचसीएल तो सिक्रीट कर ही रहे थे, साथ ही साथ वो एक फैक्टर रिलीज करते हैं, that is Castle's intrinsic factor. याद आया, वन शॉट में मैंने बताया था, कैसल इंट्रिंसिक फैक्टर जो होता है विटामिन बी ट्वेल्व का एब्जॉर्प्शन करवाता है, एंड साथ ही साथ कैसल इंट्रिंसिक फैक्टर जो होता है वो आयरन का भी एब्जॉर्प्शन करवाता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूं, देखो आपको सॉल्यूशंस मिलेंगे, ठीक है, बट आप ये भी नोट करते रहना छोटे छोटे पॉइंट्स में कि पैराइटल सेल्स जो होते हैं ये सिक्रीट करते हैं क्या, कैसल्स इंट्रिंसिक फैक्टर, जो Fe2+ का एब्जॉर्प्शन करवाते हैं। अब Fe2+ से बनता है हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन होता है हमारा आरबीसीज में, तो Fe2+ होगा तो हीमोग्लोबिन बनेगा, हीमोग्लोबिन होगा तो वो आरबीसीज में स्टोर होता रहेगा। तो इनडायरेक्टली हम कह सकते हैं पैराइटल सेल्स जो होते हैं they help in, uh, process of erythropoiesis या फॉर्मेशन ऑफ आरबीसीज कह सकते हैं, ठीक है। सो ऑप्शन नंबर यहाँ पे भी हमारा क्या आंसर होगा, करेक्ट <coughs> डी होगा। चलिए जी क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे चलते हैं। फिफ्थ वाला क्वेश्चन हमारा यहाँ पे है, फिफ्थ का आंसर आप यहाँ पे दे सकते हैं। हम लोगों ने <coughs> तीन प्रोटीन्स पढ़ी थी, फाइब्रिनोजन, ग्लोबुलिन और एल्ब्यूमिन। इनके फंक्शन के साथ मैच करना है और कुछ भी यहाँ पे मुश्किल नहीं है। जल्दी बताओ क्या क्या इनके फंक्शंस होंगे, क्या क्या इनके क्या कहते हैं प्रॉपर्टीज है। आ, फाइब्रिनोजन का क्या फंक्शन है, अगेन सेम चीज देखोगे, फर्स्ट के साथ सेकंड, फर्स्ट के साथ सेकंड मेरे को सिर्फ एक ही ऑप्शन में दिख रहा है, दैट इज डी में दिख रहा है और किसी में दिख ही नहीं रहा। सेकंड के साथ थर्ड सही है, और एल्ब्यूमिन का हो गया ऑस्मोटिक बैलेंस। लो इतना आसान, इसमें कुछ दिक्कत ही नहीं है, है ना।
Hello Sanju, welcome to Doubtnut बेटा। और अगर आप पहली बार आए हैं, ठीक है, तो आपको बता दें कि यहाँ पे हम लोग नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं। NEET 2023 का एक क्रैश कोर्स हम एक स्टार्ट कर रखे हैं, आ, उसी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है। सो इफ इन केस अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आपको ये डेली क्लासेस देखने को मिलेंगी। इस वाले क्वेश्चन में कोई परेशानी, जल्दी बताना है क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन से जल्दी से खत्म करते हैं। इस क्वेश्चन में तो कोई दिक्कत नहीं है। अगले क्वेश्चन पे आ जाए, ये भी हम लोगों ने देखा था लास्ट क्लास में, मैंने आप लोगों को पढ़ाया था सब कुछ, ठीक है। अगले पे चले, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे अपने आता है। अब एक मिनट रुको, चलो जी। सो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे हम लोगों से क्या पूछा गया है, थोड़ा सा, हाँ यहाँ तक है ये। अच्छा, adult human RBCs are enucleated. जो ह्यूमन आरबीसीज होते हैं वो उनके अंदर न्यूक्लियस एब्सेंट होता है, उसके अंदर मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेलीज एब्सेंट होती हैं। अच्छा, ये मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेलीज और ये जो हमारे, अ, न्यूक्लियस है ये क्यों एब्सेंट होता है, what is the specific reason for this, या इसका मोस्ट अप्रोप्रिएट रीजन क्या होगा? They do not need to reproduce, they are somatic cells, they do not metabolize, all their internal space is available for oxygen transport. उनका जो भी इंटरनल स्पेस होता है it is available for oxygen transport. क्या आपको लगता है कि सबसे एक्यूरेट रीजन हो सकता है for the absence of nucleus and membrane bound organelles? ठीक है, नीट जैन एम उन्होंने बोला है ऑप्शन ए, आशा ने बोला है ऑप्शन नंबर ए कि they do not need to reproduce. अच्छा, और कोई स्पेसिफिक या अच्छा रीजन नहीं हो सकता? शिवराज ऑप्शन नंबर ए क्यों बेटा? अच्छा, only codes for four, sorry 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 sorry, हाँ सही है, मेरे को लगा स्टेटमेंट वन बोल रहे हैं, सॉरी थोड़ा सा वो हो गया। हाँ, so all their internal space is available for oxygen transport, this is the correct choice. The reason is इनके अंदर से न्यूक्लियस और मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेलीज एब्सेंट होती है क्योंकि यहाँ पे फिर ज्यादा से ज्यादा हीमोग्लोबिन एकोमोडेट किया जा सकता है एंड वो ज्यादा से ज्यादा हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट में पार्टिसिपेट करेगा। ओके, चलो जी, बहुत बढ़िया, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा यहाँ पे दे रखा है that is, uh, 7, name the blood cells whose reduction in number can cause clotting disorders. ये तो तुम देखो ऐसे ही बता दो किसके नंबर कम होने से क्लॉ-, uh, क्लॉटिंग डिसऑर्डर्स होंगे। मेरे को नहीं लगता कि इसको डिस्कस करने की भी जरूरत है, फटाफट बता दो, ठीक है, जल्दी से, मतलब लिख दो, इसका तो ऑप्शन भी मत देखो। तुम्हें दिमाग में ना देखो, नीट में अगर तुम लोगों को जल्दी क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, तुम्हें अपने फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए, आ, कह सकते हो कि मतलब, आ, टाइम बचाना है, तो तुम्हें बायोलॉजी ऐसे पढ़नी पड़ेगी ना कि तुमने क्वेश्चन देखा और तुम, तुम्हारे मतलब दिमाग में अपने आप आंसर आ गया, सिंगल वर्ड आंसर आ गया। ये भी नहीं कि तुम डाइसी उस चीज को लेकर के कि अच्छा ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, अपने आप ही दिमाग में आ जाना चाहिए। बहुत बढ़िया शिवराज, प्लेटलेट्स ठीक है, आशा सही है, और और कोई स्टूडेंट? चलो जी नेक्स्ट, यहाँ पे अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछा गया है कि सीरम जो होता है हमारा, ठीक है, वो डिफरेंट होता है, सीरम डिफ, सीरम डिफर्स होता है फ्रॉम ब्लड, वो लैक करता है ग्लोबुलिन्स, वो लैक करता है एल्ब्यूमिन्स, लैक करता है क्लॉटिंग फैक्टर्स या लैक करता है एंटीबॉडीज। सीरम में क्या चीज एब्सेंट होती है? सीरम के अंदर कौन सी चीज एब्सेंट होती है ये आप लोगों को बताना है। मैंने आपको बताया था कि सीरम क्या होता है, सीरम के अंदर क्या एब्सेंट होता है, ठीक है। तो इसका आंसर हाँ दे दिया है बच्चों ने, इसका आंसर हमारे पास आ चुका है, ऑप्शन नंबर सी की तरफ जा रहे हैं, ठीक है रिया, ओके, आशा सही है, नीट जैन बच्चे का नाम रख रखा है, हाँ ठीक है। क्लॉटिंग फैक्टर्स एब्सेंट होते हैं, जब आप प्लाज्मा में से क्लॉटिंग फैक्टर्स हटा देते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, सीरम बोलते हैं। नाइस, चलो जी अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे हमारा जो है, अच्छा इस क्वेश्चन को देख लीजिए ध्यान से, एक मिनट रुको, हाँ ये रहा नाइन्थ क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया है कि person with blood group A B is considered as universal recipient because he has, हम लोगों ने कर लिया ये क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन यही था हमारा, अगर किसी का ब्लड ग्रुप ए बी है दैट मीन्स कि उसकी अंदर कोई भी एंटीबॉडी नहीं है, ठीक है। It has both antigens A and B on RBCs but no antibodies in plasma, ठीक है। तो ये हम लोग कर चुके हैं, इसको वापस से करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अच्छा यहाँ पे देखो ये नेक्स्ट क्वेश्चन काफी इंटरेस्टिंग सा है, इसको थोड़ा केस बेस के टाइप में दे रखा है, इसको रीड कर लेते हैं। A certain road accident patient with unknown blood group needs immediate blood transfusion. Now, his one doctor friend at once offer his blood. What was the blood group of the donor? एक पर्सन है, उसका एक्सीडेंट हुआ है, ठीक है, अब उसका ब्लड ग्रुप पता नहीं है, तो वहां पे क्या था कि एक डॉक्टर फ्रेंड था, ठीक है, उसने क्या बोला कि आप मेरा ब्लड ले लीजिए, और डॉक्टर ने उसके लिए एक्सेप्ट भी कर लिया कि हाँ भाई ठीक है अपना ब्लड दे दो। तो ऐसा कौन सा इंसान है जो किसी भी केस में ब्लड दे सकता है? ब्लड ग्रुप बी दे सकता है, ए बी दे सकता है, ओ दे सकता है, ए दे सकता है, कौन होगा? बहुत सही आशा, बहुत सही लकी। सो ओ जो होता है हमारा, आप लोगों को पता है, that is a universal donor, ठीक है। और अगर मैं ये पूछूं कि ओ में भी कौन यूनिवर्सल डोनर होता है, ओ पॉजिटिव या ओ नेगेटिव, तो उसका क्या आंसर होगा बताओ मुझे, ओ पॉजिटिव या ओ नेगेटिव? <coughs> क्या आंसर? <coughs> ठीक है शिवराज, ओके खुशी, हाँ आ, रिया ने बोला है ओ पॉजिटिव। देखो आप लोगों को एक बात मैं बता दूं, पॉजिटिव वाले ब्लड जो होते हैं, यानी कि A positive, B positive, A B A B positive, O positive, positive वाले पॉजिटिव से ब्लड रिसीव कर सकते हैं, नेगेटिव से भी ब्लड रिसीव कर सकते हैं, ठीक है। जैसे ए पॉजिटिव है तो वो ए पॉजिटिव से भी ले सकता है, ए नेगेटिव से भी ले सकता है।
लेकिन नेगेटिव वाले जो होते हैं वो सिर्फ ब्लड ले पाते हैं किससे, नेगेटिव से। कहने का मतलब सिंपल सा ये, ये है कि जो नेगेटिव वाले होते हैं वो किसी को भी ब्लड दे सकते हैं और पॉजिटिव वाले किसी से भी ब्लड ले सकते हैं, ठीक है। इस बात को लिख लेना रिया कहीं पे छोटी सी लाइन में कि positive can donate blood to anyone, oh sorry, negative can donate blood to anyone and positive can receive blood from anyone. तो नेगेटिव्स वाले जो होते हैं हमारे वो डोनर यूनिवर्सल होते हैं, तो ओ नेगेटिव हमारा यूनिवर्सल डोनर है। एंड यूनिवर्सल एक्सेप्टर की बात करूं तो ए भी पॉजिटिव हमारा यूनिवर्सल एक्सेप्टर है। ओके, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे आप लोगों के सामने क्या दे रखा है ये देख लीजिए। Okay, so which of the following plasma protein is involved in coagulation of blood? कौन सी प्रोटीन है जो कोएगुलेशन में इन्वॉल्व होती है? Again a very easy question. NEET हम लोगों को लगता है कि बहुत ज्यादा मुश्किल होता है, बहुत ज्यादा टफ होता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। बेसिक क्वेश्चंस आते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं कुछ कुछ चैप्टर से। तो हाँ, अगर 90 क्वेश्चंस आ रहे हैं तो देखो जाहिर सी बात है कि उसमें से कुछ 10-15 तो मुश्किल बनाएंगे ना। और मुश्किल भी ऐसे नहीं बनाते हैं कि पता नहीं कहीं और से ही क्वेश्चन दे दिया, मुश्किल भी वो ऐसे बनाते हैं कि थोड़ा क्वेश्चन को घुमा देते हैं या उसमें कॉन्सेप्ट यूज ज्यादा होते हैं, ठीक है। चलो जी, ठीक है, बहुत सही। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हमारे पास आ गया है, फाइब्रिनोजन करेक्ट चॉइस है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, अगले क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन हमारे यहाँ पे क्या है वो देखते हैं, ठीक है। अब इस क्वेश्चन में हम लोगों से क्या पूछा ये देख लेते हैं। A person with unknown blood group under ABO system has suffered blood loss in an accident and needs immediate blood transfusion. His one friend who has a valid certificate of his own blood type offers for the blood donation without delay. What would be, what would have been the type of blood group of the donor friend? Again same question है, किसी का एक्सीडेंट हुआ है, ठीक है, और इमीडिएटली किसी ने ऑफर किया है फॉर, फॉर ब्लड ट्रांसफ्यूजन, तो क्या उसका ब्लड टाइप हो सकता है, ठीक है, सेम ब्लड ओ, इसको देखने की जरूरत नहीं है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इस क्वेश्चन में क्या बोला गया है, the most popular known blood grouping in ABO blood grouping, ठीक है, इस ABO blood grouping it is named ABO not ABC because O in it refers to. तो ओ ब्लड ग्रुप के क्या-क्या स्पेसिफिकेशंस होते हैं ये आप लोगों को बताना है। Uh, other antigens besides A and B on RBCs, over dominance of this type on the genes for A and B types, one antibody only either anti-A or anti-B on the RBCs, no antigen A or B on RBCs. तो O का सिग्निफिकेंस क्या है, O के केस में क्या होता है सर? <coughs> सॉरी, अगर किसी को साइंस 1 एंड 2, साइंस को 1 एंड 2 को मिलके 22 मार्क्स है तो क्या वो इंटरनल मार्क्स में पास हो सकता है? समझा नहीं मैं।
आप क्लास टेंथ के हैं क्या अनिकेत? चलिए जी, इसका क्वेश्चन बताइए, जो ओ ब्लड ग्रुप होता है वो क्या रेफर करता है, फटाफट, ठीक है। टाइप ओ जो ब्लड ग्रुप है उसके केस में क्या देखने को मिलता है हम लोगों को कि other antigens besides A and B on the RBCs या over dominance of this type of और this type on gene A and B type, one antibody only either anti A और anti B on the RBC, antibody RBC के ऊपर होती नहीं है तो यहाँ से हटाई दो, ठीक है। ओवर डोमिनेंस ओ का होता नहीं है, ए और बी डोमिनेंट होते हैं। बचा क्या, no antigens on the surface of RBCs. So हाँ बहुत सही है, ए और बी एंटीजन नहीं होते हैं आरबीसीज की सरफेस के ऊपर, ठीक है बेटा। अ, अनिकेत सी, अ, साइंस वन एंड टू का काउंट नहीं होगा, ठीक है, मैं पहले ही बता दूं, आप लोगों को पता ही होगा, क्या कहते हैं, मतलब जो टेंथ क्लास के अगर कोई बच्चा है तो यार यहाँ पे बेसिकली जो फाइनल में आप लोगों के फाइनल का साइंस का एग्जाम 80 मार्क्स का हुआ होगा, ठीक है, और इंटरनल के 20 मार्क्स होंगे, है ना। तो इंटरनल के जो 20 मार्क्स है उसमें इंडिविजुअली पास होना पड़ेगा, बट इंटरनल में ऐसा कुछ प्रॉब्लम होता नहीं है आई गेस कि पासिंग मार्क्स का कुछ प्रॉब्लम आता है, ठीक है, मेनली वो थ्योरी में ही होता है, बट कर देंगे पास, ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं आएगा। एक मिनट मैं देख लूँ, एक और क्वेश्चन है, हाँ यहाँ पे एक और क्वेश्चन है, इस वाले क्वेश्चन को बता दो फटाक से। इस वाले क्वेश्चन में क्या पूछा गया है देखो कि if you suspect major deficiency of antibodies in a person, to which of the following would you look for confirmatory evidence? Serum albumins, serum globulins, fibrinogen in plasma और हिमेटोसाइट्स। ये भी काफी अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ पे बोला गया कि अगर किसी के अंदर एंटीबॉडीज की डेफिशिएंसी हो रही है, ठीक है, तो उस केस में आप कौन सी प्रोटीन्स का ध्यान रखेंगे या कौन सी प्रोटीन्स को चेक करेंगे किसकी कमी की वजह से एंटीबॉडी डेफिशिएंसी हो सकती है। चलो बताओ बेटा। इंटरनल के मार्क्स वही तो बोला मैंने, इंटरनल्स के मार्क्स इतने मैटर नहीं करते हैं, ठीक है। इंटरनल में तो टीचर अगर 10 मार्क्स भी दे रही है तो दैट इज डजेंट मैटर, ठीक है। इंटरनल में फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट लेके आ रहे हो, 20 में से 10 मार्क्स लेके आ रहे हो तो पास हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और इंटरनल ऐसा कुछ वो भी नहीं है, मेन आपका थ्योरी होता है। थ्योरी में आप लोगों के मार्क्स 80 में से, ठीक है, कुछ स्पेसिफिक या आपके टोटल 100 में से 35 बनने चाहिए, ठीक है, तो वो मैटर करता है। और थ्योरी में अगर क्या कहते हैं 80 मार्क्स का है तो उसमें होता है कि अगर 28 27 के आसपास आएंगे या उससे कम आते हैं तो उसमें फेल कर देते हैं, इंटरनल में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। चलो जी इसका आंसर बताओ, इसका आंसर बताओ। अच्छा ठीक है, आ, क्या कहते हैं खुशी, अगली बार से थोड़ा ऊपर कर देंगे हम। हाँ, आ, बच्चे कह रहे हैं ग्लोबुलिन्स जी, ग्लोबुलिन्स कैसे सही हो सकता है रिया, ये बताइए। दिव्या ने बोला हिमेटोसाइट्स, सॉरी हीमोसाइट्स। दिव्या हीमोसाइट्स क्यों बेटा, हीमोसाइट्स क्या होता है पहली बात तो ये पूछना है मेरे को। हम लोगों ने पढ़ा था कि हमारी जो प्लाज्मा होता है उसके अंदर तीन, तीन प्रोटीन्स होती हैं, फाइब्रिनोजन एंड एल्ब्यूमिन और ग्लोबुलिन। फाइब्रिनोजन जो होता है हमारा क्लॉटिंग में काम करता है, एल्ब्यूमिन जो होता है ऑस्मोटिक बैलेंस में काम करता है, ग्लोबुलिन जो होता है डिफेंस मैकेनिज्म में, ग्लोबुलिन बनाता है एंटीबॉडीज, ठीक है। सो ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी दे रखा है सीरम ग्लोबुलिन्स, वो आप लोगों को देखनी पड़ेंगी। अगर आपकी ग्लोबुलिन्स कम होती हैं तो उस वजह से एंटीबॉडीज का फॉर्मेशन कम होगा। डिफेंस मैकेनिज्म में कैसे पार्टिसिपेट करती है, बहुत सही, ठीक है, क्योंकि ग्लोबुलिन्स का काम क्या है डिफेंस मैकेनिज्म का, तो वो एंटीबॉडीज बनाती है, ठीक है। चलो जी अगले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे हमारा क्या है वो देख लेते हैं, ठीक है। एक मिनट रुकना, ज्यादा ही बड़ा हो गया ये, हाँ इतना काफी है। सो, इस वाले क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया है क्या, ठीक है। सो, इस वाले क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया है a group sorry a drop of each of the following is placed separately on four slides, which of them will not coagulate? Blood plasma, blood serum, sample from the thoracic duct of lymphatic system, whole blood from pulmonary vein. आप लोगों को ये लास्ट ऑप्शन दिख रहा है, थोड़ा सा ऊपर कर दूं अब, ठीक है, हाँ जी, चलो जी बेटा उसमें करेक्ट था Divya, serum globulins, option number B, ठीक है, हाँ जी अब दिख रहा है, सही है, डी ऑप्शन दिख रहे हैं। सो बेसिकली इसमें कौन सा हमारा ऐसा कह सकते हो ब्लड होगा जो क्लॉट नहीं करेगा, ये आप लोगों को बताना है। चलो जी, ब्लड सीरम लैक करता है क्लॉटिंग फैक्टर्स, जी बहुत बढ़िया रिया, ठीक है, कि यहाँ पे देखो प्लाज्मा के अंदर क्लॉटिंग फैक्टर्स होते हैं, लिम्फेटिक सिस्टम के अंदर भी क्लॉटिंग फैक्टर्स या हमारे प्लेटलेट्स वगैरह होते हैं। ब्लड के अंदर अगर आप पल्मोनरी वेन से ब्लड ले रहे हैं तो उसके अंदर भी होगा क्लॉटिंग फैक्टर, लेकिन सीरम के अंदर नहीं होता है, तो सीरम हमारा क्लॉट नहीं करेगा। ठीक है शिवराज, सही है, ओके दिव्या, ओके सौम्या। चलो जी आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर, भैया क्या हो गया भैया, आपको क्यों परेशान हो रहे हो? हाँ क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ चलते हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन में हम लोगों से क्या पूछा गया है वो देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 16 के अंदर। चलो जी, इस क्वेश्चन में पूछा गया कि examination of blood of a person suspected of having anaemia shows large immature nucleated uh, erythrocytes without hemoglobin. Supplementing his diet, which of the following is likely to elevate his symptoms? ठीक है, thiamine, folic acid and cobalamin, riboflavin और आयरन कंपाउंड्स। ठीक है, सो यहाँ पे आप लोगों से सिंपल सी बात पूछी गई है कि यहाँ पे आप लोगों से बोला गया है कि भैया देखो एक इंसान है, ठीक है, तो उसके अंदर क्या देखने को मिल रहा है, वहां पे हम लोगों को न्यूक्लियस देखने को मिल रहा है आरबीसी के अंदर, और हीमोग्लोबिन नहीं है, हीमोग्लोबिन ना के बराबर है। Supplementing his diet with which of the following is likely to elevate या उसके सिम्टम्स को कम करेगा। क्या ऐसी कंडीशन हम दे सकते हैं कि उसकी बॉडी के अंदर हीमोग्लोबिन बनना चालू हो जाए, ठीक है, क्या ऐसा करोगे? अगेन हाँ बहुत सही आसान सा क्वेश्चन था। हीमोग्लोबिन हमारा बनता है किसका, आयरन का। तो अगर आप उसको आयरन कंपाउंड्स देते हैं तो उसकी बॉडी के अंदर हीमोग्लोबिन फॉर्मेशन शुरू हो जाएगा, क्योंकि एज you know हमारी बॉडी के अंदर जब आयरन आता है तो उसको एब्जॉर्ब करके हीमोग्लोबिन बनाया जाता है, ठीक है। आ, फोलिक एसिड भी मार्क कर सकते थे, लेकिन देखो जब हमारे पास हमारा आयरन कंपाउंड अलग से दे रखा है, ठीक है, तो मेरे को लगता है कि देखो मार्क कर सकते थे फॉलिक एसिड भी, बट हमें आयरन कंपाउंड अलग से दे रखा है, सो वो ज्यादा मतलब मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन हमारा डी होगा, ठीक है शिवराज, तो डी मार्क करना है अपने को। एंड जो भी बच्चे दे रहे हैं, हाँ ठीक है, अंश खुशी का भी आ गया, सौम्य का भी आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ पे है, हाँ ये देख लीजिए, इस क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि एंटीबॉडीज, इसको रहने दो, वैसे ही हम लोग ना ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज में भी देखेंगे, इस वाले क्वेश्चन को भी रुक जाओ, इसको नहीं करते हैं, वहां पे हम लोग इसको देखेंगे। <coughs> हाँ इस वाले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। इस वाले क्वेश्चन में हम लोगों से पूछा गया है which of the following substance if introduced in the blood stream would cause coagulation at the site of introduction, fibrinogen, prothrombin, heparin और थ्रोम्बोप्लास्टिन, ठीक है। किसको अगर हम ब्लड स्ट्रीम में डालेंगे, ठीक है, तो वो कोएगुलेशन को स्टार्ट कर देगा, ठीक है। ये पूछा गया है कि introduce in the blood stream would cause coagulation, किसको हम डालेंगे तो कोएगुलेशन शुरू होगा, ठीक है। थ्रोम्बोप्लास्टिन और थ्रोम्बोकाइनेस सेम चीज होती है, इस चीज को याद रखना। बच्चे यहाँ पे कह रहे हैं option number A, that is option number A that is हमारा फाइब्रिनोजन, ठीक है। सुनो मेरी बात, पहले ये बताओ कि क्लॉटिंग शुरू कैसे होती है, ठीक है। तुम लोग सारे के सारे ऑप्शन नंबर ए की तरफ जा रहे हो। पहले मेरे को ये बताओ कि क्लॉटिंग शुरू कैसे होती है। अगर आप फाइब्रिनोजन को डाल दोगे तो फाइब्रिनोजन को फाइब्रिन में कन्वर्ट करने के लिए क्या चाहिए, थ्रोम्बिन चाहिए, ठीक है। तो थ्रोम्बिन चाहिए हम लोगों को। थ्रोम्बिन जो होता है किससे बनता है, प्रोथ्रोम्बिन से बनता है। प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में कन्वर्ट करने के लिए क्या चाहिए, थ्रोम्बोकाइनेस चाहिए या थ्रोम्बोप्लास्टिन चाहिए। तो क्लॉटिंग हमारी शुरू कहां से होती है, क्लॉटिंग हमारी शुरू होती है थ्रोम्बोप्लास्टिन से, या आप कह सकते हैं थ्रोम्बोकाइनेस से। तो ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे हमारा दैट इज डी है वो करेक्ट चॉइस होगा ना बेटा। फाइब्रिनोजन डायरेक्टली नहीं बनता या फाइब्रिनोजन पड़ा होता है तो वो क्लॉटिंग नहीं करवा पाता है। फाइब्रिनोजन को एक्टिव करवाना या एक्टिवेट करना इंपॉर्टेंट है, और वो कर सकता है कौन, सिर्फ और सिर्फ हमारा थ्रोम्बोकाइनेस या प्लास्टिन। सो डी हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। ओके, चलो जी आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हमारा। ठीक है, ये वाला क्वेश्चन भी ऐसी फालतू का, इस क्वेश्चन को हटाते हैं। ओके, इस वाले क्वेश्चन को देख लेते हैं। What is the correct regarding leukocytes? WBCs के रिगार्डिंग यहाँ पे हमें स्टेटमेंट दे रखी है। These can squeeze out through अपना capillary wall, these are enucleated, यानी कि इसके अंदर न्यूक्लियस एब्सेंट होता है। ठीक है, sudden fall in their number indicates cancer, these are produced in thymus. So WBCs के रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट हमारा करेक्ट है? uh, दिव्या ने बोला है थाइमस, रिया ने भी बोला है थाइमस। बेटा डब्ल्यूबीसीज हमारे कहां बनेंगे, थाइमस में क्यों बनेंगे? और अगर थाइमस में डब्ल्यूबीसीज बनेंगे तो फिर बोन मैरो को क्या काम है? I know आप लोग किस वजह से कह रहे हैं, क्योंकि थाइमस का रोल थोड़ा इम्यूनिटी में होता है। ठीक है, थाइमस एक इन्वायरमेंट प्रोवाइड करता है for the maturation of T lymphocytes. वहां पे बनते नहीं है, वहां पे मैच्योर होते हैं। हमारे डब्ल्यूबीसीज हो गए, आरबीसीज हो गए, बनते सारे के सारे बोन मैरो में ही हैं। बी हमारा हो नहीं सकता क्योंकि डब्ल्यूबीसीज के पास न्यूक्लियस प्रेजेंट <laughs> होते हैं, इनका नंबर कम होता है तो उससे इसका मतलब ये नहीं कि कैंसर हो गया है। ये हमारे बनते हैं बोन मैरो में, थाइमस में मैच्योर होते हैं। तो तीन ऑप्शंस तो यहाँ पे ऐसे ही चले गए। टी लिम्फोसाइट्स की अगर मैं बात करूं, सॉरी टी लिम्फोसाइट्स कह रहा हूं, सिर्फ लिम्फोसाइट्स की अगर मैं बात करूं, टी लिम्फोसाइट्स हो गया, बी लिम्फोसाइट्स हो गए हो, इनका साइज बहुत छोटा होता है। ठीक है, एंड कुछ कुछ हमारे मैक्रोफेजेस वगैरह भी जो बड़े साइज के होते हैं वो क्या करते हैं, ब्लड सेल्स की या कैपिलरीज के सेल्स के बीच में से निकल के बाहर आ जाते हैं, टिश्यूज में चले जाते हैं। ठीक है, तो they can squeeze out of किसके थ्रू, कैपिलरीज के थ्रू स्क्वीज करके they can enter into tissues. तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। सी कैसे होगा सौम्या? यहाँ पे बोला है sudden fall in their number indicates cancer. Cancer के अंदर डब्ल्यूबीसीज का नंबर फॉल नहीं करता है बेटा। ठीक है, फॉल कब करता है, क्या कहते हैं, फॉल करता है कब, सॉरी कैंसर के केस में नंबर फॉल नहीं करता, इंक्रीज करता है। कैंसर में क्या होता है, अनकंट्रोल्ड डिवीजन, तो वहां पे नंबर बढ़ता है। ठीक है, वहां पे नंबर फॉल नहीं करता है। इस कंडीशन में फॉलिक एसिड नहीं दे सकते हैं सर। इस कंडीशन में फॉलिक एसिड मतलब कौन से वाले में, जो वाला कंडीशन था जहां पे हम लोगों ने आयरन कंपाउंड्स दिए थे, विटामिन दे सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, बट कोबालामिन जो है उसका कुछ खास इतना रोल है नहीं। ठीक है, मतलब चलो दे भी सकते हैं, बट वहां पे मेरे को लगता है कि मोस्ट अप्रोप्रिएट जो हमारा आंसर होगा दैट विल बी अपना आयरन कंपाउंड्स डायरेक्टली। बाकी फॉलिक एसिड भी दे सकते हैं वैसे तो, ठीक है, विटामिन बी ट्वेल्व भी होता है तो वो भी चल जाएगा, बट क्या कहते हैं आयरन कंपाउंड्स मोस्ट अप्रोप्रिएट है। ठीक है, चलो जी आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे हमारा कौन सा है, इसको हम देख लेते हैं।
चलो जी, okay, so what is the correct for blood group O? O के रिगार्डिंग क्या स्टेटमेंट करेक्ट होगी हमारी, वो आप लोगों को बतानी है। No antigen but both A and B, ठीक है, antibodies are present, A antigen and B antibody, antigen and antibody both absent, A and B antigen जो होते हैं एंड ए बी एंटीबॉडीज देखने को मिलती हैं, ठीक है, दोनों चीजें देखने को मिलती हैं। सो ओ ब्लड ग्रुप आप लोगों को पता है, इसमें कोई अच्छी मतलब इसमें कोई मुश्किलें चीजें नहीं है जो आप लोगों को बतानी है, ठीक है, आप लोग इसको आराम से कर सकते हैं। मेरे को नहीं लगता कि इसमें कोई प्रॉब्लम होगी। ओ ब्लड ग्रुप के बारे में, मतलब ब्लड, ब्लड ग्रुप के बारे में तो सबको याद ही हो गया होगा, ठीक है, कि ओ के पास सिर्फ एंटीबॉडीज होती हैं, एंटीजेंस होते ही नहीं है। ओके, चलो जी आगे बढ़ते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। हीमोग्लोबिन क्या है? Is a carbohydrate, vitamin, skin pigment या रेस्पिरेटरी पिगमेंट। फटाफट आंसर करेंगे इसका, ज्यादा टाइम नहीं लगाएंगे, जल्दी बताओ। हाँ ठीक है, पीछे वाला क्वेश्चन हो गया, नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आ जाओ। ऑप्शन नंबर ए वहां पे करेक्ट चॉइस था, ठीक है। ओ ब्लड ग्रुप के अंदर एंटीबॉडीज ए और बी दोनों होती हैं, लेकिन एंटीजन जो होता है, सॉरी एंटीजन कोई भी नहीं होता, ठीक है। इस वाले क्वेश्चन में हाँ जी हीमोग्लोबिन क्या है हमारा, जी बहुत बढ़िया, रेस्पिरेटरी पिगमेंट है, बहुत सही। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे हमारा क्या है, which of the following is the which is the principal cation in plasma of blood. अब ये क्वेश्चन काफी इंटरेस्टिंग है, हम लोगों से पूछा गया कि प्रिंसिपल कैटायन कौन सा होता है, ठीक है, कौन सा सबसे ज्यादा पाए जाने वाला कह सकते हैं एक तरीके से आयन होता है, मैग्नीशियम, पोटेशियम, सोडियम और कैल्शियम, इनमें से सबसे ज्यादा कौन सा हमारे प्लाज्मा में देखने को मिलता है। हालांकि आजकल ऐसे क्वेश्चन काफी कम आते हैं, ये क्वेश्चन थोड़ा सा मतलब डिफिकल्टी लेवल पे देखा जाए तो मुश्किल है <coughs> और इसकी एनसीईआरटी में भी क्या कहते हैं <coughs> बात नहीं करी गई है, ठीक है। बट आप इसको ना ऐसे भी देखो कि हमारी बॉडी के अंदर हम कहीं पे भी बात करते हैं, चाहे वो ब्लड की बात कर लें, ठीक है, तो NaCl हमेशा बात करते हैं, सोडियम और क्लोरीन की बात हमेशा करते हैं। तो हमारा जो क्या कहते हैं सोडियम होता है वो प्रिंसिपल कैटायन होता है, एंड यूजुअली क्लोरीन जो होता है वो प्रिंसिपल एनायन होता है। सो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी जो होगा दैट इज यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आपको उसको रीड करना है तो देखो, the concentration of Na plus in plasma is 0.32% followed by K plus 0.02% and followed by magnesium कितना पॉइंट जीरो जीरो टू परसेंट, ठीक है। तो ये कंसंट्रेशन है। कल को आप लोगों से पूछे कि क्या सीक्वेंस हो सकता है, क्योंकि एग्जामिनर का नहीं पता, हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही ये सारी चीजें सीखते हैं, ठीक है, कि हम लोग को कैसे आगे चीजों को वो करना है। कभी भी ना आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर रहे हैं उसको सिर्फ सॉल्व मत करिए, उसके कॉन्सेप्ट्स जो होते हैं जरूर पढ़िए, उसके जो सोल्यूशन होते हैं वो जरूर पढ़िए, ठीक है।
हमेशा। अब जैसे यहाँ पे मेरे को ये पता लग गया कि Na सबसे ज्यादा है, उसके बाद हमारा पोटेशियम है, फॉलोड बाय मैग्नीशियम है, और कैल्शियम और भी कम होगा, ठीक है। सो एक सीरीज बना देना, हो सकता है एग्जाम में क्या कहते हैं आप लोगों से सीरीज पूछ ली जाए, तो वो भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Why it won't be M G two plus, यार इसको तो ये बात होगी ना कि एम जी टू प्लस नहीं होता बॉडी के अंदर उतना जितना आप, आप सिंपल सी बात है, देखो रोज आप लोग नमक खाते हैं, मतलब सबसे इजी और best explanation can be this, रोज आपकी जो डाइट होती है उसके अंदर आयोडीन या कह सकते हैं एन ए सी एल जो होता है इंक्लूडेड होता है, है ना। रोज हमारी डाइट में एम जी टू प्लस हम लोग स्पेसिफिकली थोड़ी ना लेते हैं, हाँ किसी वेजिटेबल में होगा, ठीक है, किसी फ्रूट में होगा तो हमारी बॉडी के अंदर चले जाता है, लेकिन एम जी टू प्लस हम लोग, ओ, सॉरी, एन ए सी एल तो हम लोग रोज कंज्यूम करते ही हैं, तो वो तो हमारी डाइट का पार्ट है, तो इट इज़ वेरी मतलब ऑब्वियस कि क्या कहते हैं कि वो तो हमारी डाइट में प्रेजेंट होगा ही होगा। ओके चलो जी आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं फटाक से। ये नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों से जो पूछा गया है कि which of the following is a granulocytes, a granulocyte कौन सा होता है हमारा, ये आप लोगों को बताना है। लिम्फोसाइट, इओसिनोफिल, बेसोफिल या neutrophil, which of the following is, दिख रहे हैं ना ऑप्शंस? हाँ चलो जी, ए ग्रैनुलोसाइट हमारा कौन सा है, लिम्फोसाइट, इओसिनोफिल्स, बेसोफिल्स या न्यूट्रोफिल्स, फटाफट बताएँगे। चलो जी, ए ग्रैनुलोसाइट्स और ग्रैनुलोसाइट्स, ग्रैनुलोसाइट्स वो होते हैं जिसके अंदर हमारा ग्रैनुल्स होते हैं, दैट इज इओसिनोफिल्स, बेसोफिल्स और हमारा न्यूट्रोफिल्स। लिम्फोसाइट्स और मोनोसाइट्स हमारे ए ग्रैनुलोसाइट्स में आते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए सब कुछ ठीक है, ठीक है। <coughs> कोई बात नहीं, आंसर को इग्नोर करो, ठीक है। मेनली क्वेश्चन रिवाइज कर रहे हैं हम लोग, क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए। <coughs> बहुत सही, छोटा हो गया ये तो, एक मिनट रुको, हम ज़्यादा ही ऊपर आ गए हैं, हम लोगों ने ये वाला पेपर, अ, पेज ख़त्म कर दिया है, नीचे आते हैं। हाँ इस वाले क्वेश्चन पे थे हम लोग। ओके, इस वाले क्वेश्चन का आंसर देना है, ठीक है, कि इस वाले क्वेश्चन में पूछा गया है कि the life span of human WBCs is approximately less than 10 days, between 20 to 30 days, between 2 से 3 मंथ्स या मोर देन 4 मंथ्स। अब देखो, uh, इस क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ, ठीक है, लास्ट वाला ऑप्शन जो है दैट इज बिटवीन 4 मंथ्स। मैं सोच रहा हूँ कि इसमें टिकर जो है थोड़ा सा वो करवा दे क्या, एक मिनट रुको, एक सेकंड में आया मैं, ठीक है, तुम जब तक इसका आंसर करो।
अभी, अ, चलो कोई नहीं, इसको मैं सही करवा दूंगा, ठीक है, मैं एक ब्लॉक लगवा दूंगा तो उससे छुप जाएगा। हाँ, आ, बच्चों ने आंसर दिया लेस देन 10 डेज। देखो यूजुअली क्या होता है, एक मिनट, एक मिनट रुको, चलो जी। सो, आ, बहुत सारे बच्चों का आंसर जो आया दैट इज ऑप्शन नंबर क्या कहते हैं ए, ठीक है। हमारा option number A correct answer है, क्योंकि देखो वैसे तो मतलब सही बताऊं तो करेक्ट भी नहीं है हमारा, ठीक है। यहाँ पे हमारे अगर डब्ल्यू बी सीज की बात करें तो देयर आर सम डब्ल्यू बी सीज जैसे कि लिम्फोसाइट्स हो गए। लिम्फोसाइट्स ना सालों तक हमारी बॉडी के अंदर रहते हैं, ठीक है, एक साल तक रहते हैं, 2 साल तक रहते हैं, तो हमारी बॉडी के अंदर सालों तक भी रहते हैं। बट हाँ, यहाँ पे हम लोगों को नहीं दे रखा है मतलब ऑप्शन, तो इसलिए हम लोगों ने लेस देन 10 डेज मार्क कर दिया है। मोस्टली जो हमारे, अ, डब्ल्यू बी सीज होते हैं उनका लाइफ स्पेन कम, अ, लेस देन 10 डेज होता है, बट हमारे कुछ ऐसे लिम्फोसाइट्स भी हैं, ठीक है, जिनका लाइफ स्पेन अपना सालों का भी होता है, जैसे, अ, लिम्फोसाइट्स, ठीक है। चलो जी अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया यहाँ पे, which of the following vertebrate organ receive करता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड ओनली। ऐसा कौन सा स्ट्रक्चर है जहां पे सिर्फ और सिर्फ ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है? गिल्स, लंग्स, लिवर या स्प्लीन, इन चारों में से ऐसा कौन सा ऑर्गन है? हो गया, ओके जी। चलो इस वाले क्वेश्चन का आंसर दो। कौन सा ऐसा पार्ट है या ऑर्गन है, गिल्स हो गए, लंग्स हो गए, लिवर हो गए, स्प्लीन हो गए, जहां पे हमेशा कैसा ब्लड, ऑक्सीजनेटेड ब्लड जाता है। इसमें से कौन सा करेक्ट ऑप्शन होगा हमारा? फटाफट आंसर करेंगे। अब यहाँ पे देखिए, हो सकता है बहुत सारे बच्चों ने, अ, लिवर को सेलेक्ट कर लिया हो और लंग्स, मतलब लंग्स में तो चलो गए नहीं होंगे, और स्प्लीन को सेलेक्ट कर लिया हो। तो आपको एक बात मैं बताना चाहूंगा, गिल्स फिश के केस में जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स होते हैं वहां पे तो आपको पता है हमेशा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जाएगा, ठीक है, यानी कि गिल्स हो गए और लंग्स, ये तो ऑप्शन से हट गए हैं।
रही बात लिवर की, अगर आप लोगों ने डाइजेशन वाला मेरा वन शॉट देखा होगा तो वहां पे मैंने बताया था कि लिवर जो होता है it is connected to small intestine via hepatic portal system, ठीक है। तो स्मॉल इंटेस्टाइन से जो ब्लड होता है वो डायरेक्टली हार्ट में जाने की जगह कहाँ जाता है, वो जाता है हमारे लिवर, लिवर के पास एक पोर्टल सिस्टम के थ्रू, <coughs> ठीक है। एंड उस पोर्टल सिस्टम की वजह से हमारा लिवर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड भी रिसीव करता है। तो यहाँ पे लिवर वाला ऑप्शन भी हट जाएगा। करेक्ट आंसर क्या बचेगा, option number D, that is spleen. Okay, hmm, बस इसी तरीके का इसको थोड़ा पीछे कर दो और तो क्या ही करना है, है ना। <clears throat> चलो जी <coughs> आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। <coughs> अच्छा, स्प्लीन को ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसीज भी कहते हैं, पता है ना, क्योंकि स्प्लीन जो होता है बेसिकली वो क्या करता है, वो जो खराब आरबीसीज होते हैं उसको डिस्ट्रॉय करता है, उसको मतलब कह सकते हैं खत्म करता है, तो उसको हम ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसीज भी कहते हैं। नाउ एंटीजेंस जो होते हैं हमारे, they are present on, antigens हमारे कहाँ प्रेजेंट होते हैं ये आप लोगों को बताना है। Inside the nucleus, on the cell surface, inside the cytoplasm या on the nuclear membrane. Antigens हमारे कहाँ प्रेजेंट होते हैं, एंटीजेंस कहाँ प्रेजेंट होते हैं ये बताना है, ठीक है। चलो जी बताओ जी, हो गया, ठीक है। सी, और इसको एक बारी वापस उस पर डाल दो यूट्यूब पे। चलो जी, हाँ देखो आ, सेल की सरफेस पे बेटा जरूरी नहीं है क्या कहते हैं कि हमारा क्या कहते हैं आ, सिर्फ आरबीसी की सरफेस पे होते हैं, एंटीजन सेल की सरफेस पे होते हैं। और आप लोगों को आंसर नहीं दिखेंगे, मैंने उसके नीचे एक वो लगवा दिया है, सॉलिड बैकग्राउंड लगवा दिया, तो आप लोगों को आंसर नहीं दिखेंगे अब, ठीक है। चलो जी, बहुत सही, तो मैं इसी यही काम करवा रहा था। अब अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इस वाले क्वेश्चन में हम लोगों से पूछा गया है, ये देखिए ध्यान से, यहाँ पे पूछा गया है और चारों ऑप्शंस भी बड़े तरीके से दिख जाएंगे। Cell formed in bone marrow include RBCs, RBCs and leukocytes, leukocytes और लिम्फोसाइट्स, ठीक है। बताओ सेल जो बोन मैरो में बनते हैं वो कौन कौन से होते हैं? क्या सिर्फ आरबीसीज होते हैं, क्या सिर्फ हमारे आरबीसीज एंड ल्यूकोसाइट्स, या हमारे सिर्फ ल्यूकोसाइट्स होते हैं या लिम्फोसाइट्स होते हैं? आई गेस इतना आइडिया सबको होगा, ठीक है, कि जो हमारे लिम्फोसाइट हैं वो भी किसके अंदर आते हैं, तो ल्यूकोसाइट्स के अंदर आते हैं। तो जो भी हमारे सेल्स होते हैं, जो हमारे फॉर्म्ड एलिमेंट्स होते हैं, दैट इज क्या कहते हैं, हमारा आरबीसी हो गया या ल्यूकोसाइट्स हो गया या प्लेटलेट्स हो गए, सब के सब कहाँ बनते हैं, बोन मैरो में बनते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हमारा करेक्ट चॉइस हो जाएगा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Removal of calcium from freshly collected blood, ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, यहाँ पे थोड़ा सा कॉन्सेप्ट्स का यूज होगा, ध्यान लगा देना, ठीक है, कि कैल्शियम का रोल कहाँ पे होता है कहाँ पे नहीं होता है। यहाँ पे बोला गया है कि removal of calcium from freshly collected bird और blood sorry would cause delayed in clotting, prevent करेगा क्लॉटिंग, कॉज करेगा immediate clotting, and next is prevent करेगा डिस्ट्रक्शन ऑफ हीमोग्लोबिन, ठीक है। तो यहाँ पे क्या अपना करेक्ट आंसर होगा ये आप लोगों को बताना है। चलो जी, बहुत आसान, फटाफट बताइए क्या इस क्वेश्चन का आंसर होगा। बच्चे कह रहे हैं option number D, prevent destruction of haemoglobin. Saumya D कैसे होगा? ठीक है, हाँ नीट वाले बच्चे का सही है। चलो ओके, ऑप्शन नंबर देखो कैल्शियम का अगर आप लोगों को याद होगा तो हम लोग जब वो क्लॉटिंग वाला क्या कहते हैं टॉपिक पढ़ रहे थे, तो जो थ्रोम्बोप्लास्टिन और थ्रोम्बोकाइनेस है वो प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में कन्वर्ट करता है इन प्रेजेंस ऑफ कैल्शियम, ठीक है। थ्रोम्बिन जो है हमारा वो कन्वर्ट करता है फाइब्रिनोजन को फाइब्रिन में इन प्रेजेंस ऑफ कैल्शियम। तो ब्लड क्लॉटिंग के लिए कैल्शियम आयन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। अगर कैल्शियम आयंस नहीं होंगे तो क्लॉटिंग नहीं होगी। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हमारा is the correct choice. Okay, <coughs> अगले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या बोला गया है, इसको ध्यान से देख लीजिए कि इन एबीओ ब्लड सिस्टम या blood group if both antigens are present but no antibody is present, इस क्वेश्चन को नहीं करवाते हैं ना, ये ब्लड ग्रुप वाला क्वेश्चन हम लोगों को बहुत अच्छे तरीके से आ चुका है, मेरे को नहीं लगता है कि इसको करवाने की जरूरत है, ठीक है। सो इसमें सबका आंसर ए बी होगा। इस वाले क्वेश्चन पे आ जाते हैं कि a person with blood group A requires blood, the blood group which can be given is, कौन कौन से ए वाले पर्सन को ब्लड डोनेट कर सकते हैं ये आपको बताना है, ठीक है। चलो हाँ ठीक है, उसका आंसर सही है, ए बी होगा उसका आंसर। तो इसका आंसर बता दो, अगर किसी का ब्लड ग्रुप ए है तो उसको कौन कौन ब्लड डोनेट कर सकता है, ए या बी, ए और ए बी, ए और ओ, या ए बी ए बी ओ, सारे के सारे, ठीक है।
हो, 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 हो। ऑप्शन नंबर सी ए और ओ, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हमारे आधे क्वेश्चंस और बच गए हैं, जल्दी जल्दी इसको सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया है विच ऑफ द फॉलोइंग या which one engulfs pathogen rapidly. Simple सी बात यहाँ पे पूछी गई है कि इनमें से कौन सा, हाँ ठीक है रिया शिवराज सही है, ठीक है बेटा। ए को ऑल ग्रुप्स कैसे दे सकते हैं, कैसी बात कर रहा है? अगर ए किसी का ब्लड ग्रुप है, उसको अगर मैं बी वाला दूंगा तो काम खराब नहीं हो जाएगा? क्यों भाई, ए के अंदर बी थोड़ी ना जा पाता है, ए के अंदर ए जाएगा, ठीक है। अब बी के पास एंटीजन बी होता है। अगर भैया इसको थोड़ा अच्छे तरीके से देखेंगे, एक मिनट रुको, अगर किसी बच्चे को ब्लड ट्रांसफ्यूजन में दिक्कत है तो उसको मैं जरा यहां पे बता दूं कि मान लो यहां पे ब्लड हमारा कौन सा है, एक मिनट रुको, यहां पे ब्लड हमारा कौन सा है, ए है, ठीक है। जस्ट एक एग्जांपल ले लेते हैं, यहां पे ब्लड ए है तो इसके पास एंटीजन होगा कौन सा, ए होगा। इसके पास एंटीबॉडी होगी कौन सी, हमारी होगी यहाँ पे बी होगी, अपोजिट एंटीबॉडी होती है। अब यहाँ पे मान लो कि ए ब्लड ग्रुप है डोनर, यहाँ पे बी है, यहाँ पे ए बी है और यहाँ पे ओ है। इनका भी लिख देते हैं, इनके केस में भी लिख देते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं, यहाँ पे क्या है एंटीबॉडी या ए होगी, एंटीजन तो ए ही होगा, एंटीजन यहाँ पे बी है, एंटीबॉडी कौन सी होगी, ए होगी, ठीक है। यहाँ पे एंटीजन ए बी होते हैं, यहाँ पे नो एंटीबॉडी, नो एंटीबॉडी। यहाँ पे ओ है तो यहाँ पे मतलब कोई भी एंटीजन नहीं है तो यहाँ पे both antibody, both A and B antibody, ठीक है। अच्छा अब इसको ऐसे देखो ध्यान से, अगर ए ब्लड ग्रुप आएगा, ए एंटीजन आएगा तो एंटीजन तो सेम सेम है, दोनों चीजें मैच करो, ये दोनों सेम सेम है, काम बन जाएगा। इसके पास उप-, मैंने गलत लिख दिया, उल्टा लिख दिया, यहाँ पे एंटीबॉडी बी होगा, ठीक है। यहाँ पे दोनों सी चीजें सेम सेम है तो यहाँ पे तो कोई दिक्कत नहीं होगी, यहाँ पे तो ट्रांसफ्यूजन हो जाएगा। अब अगर यहाँ पे आप देखेंगे बी वाले केस में तो पहली बात तो एंटीजन ही अलग है, दूसरी बात ये जो बी एंटीजन है इसके ऊपर एंटीबॉडी बी अटैक करेगी तो यहाँ पे ये नहीं आ पाएगा। ए बी के पास भी बी एंटीजन है तो ये एंटीबॉडी बी जो है इसके ऊपर अटैक करेगी, ये भी नहीं आ पाएगा। ओ के पास तो कोई एंटीजन है ही नहीं तो ओ तो आ ही सकता है, ओ में तो कोई दिक्कत नहीं होगी, ओ के पास तो कोई एंटीजन ही नहीं है, ठीक है, वो तो कहीं जा सकता है, ठीक है। सो उम्मीद करते हैं आ, बेटा क्लियर हो गया होगी अब ये बात, ठीक है। चलो जी ठीक है, बढ़िया, आगे बढ़ते हैं, वापस से क्या कहते हैं अपने उस पे आते हैं, क्वेश्चंस पे आते हैं। नेक्स्ट विच, अच्छा ये वाला हो गया हमारा। अच्छा इस वाले क्वेश्चन में बात कर लेते हैं कि विच वन इनगल्फ करता है पैथोजन रैपिडली, यानी कि सिंपल सी बात है, इसका फंक्शन हम लोगों से पूछा गया था कि कौन सा हमारा फैगोसाइटिक होता है। अब फैगोसाइटोसिस से क्या मतलब है, जो पैथोजन को खाता है। अब यहाँ पे बच्चे थोड़ा सा हमारे परेशान होंगे, और परेशान क्यों होंगे, एक मिनट रुको, क्योंकि अब अगर मैं यहाँ पे देखूँ मोनोसाइट, तो मेरा मोनोसाइट भी क्या होता है, फैगोसाइटिक होता है। अगर मैं मोनोसाइट्स की बात करूँ तो मोनोसाइट्स भी क्या होते हैं, फैगोसाइटिक होते हैं, फैगोसाइटिक होते हैं। अगर मैं न्यूट्रोफिल्स की बात करूँ तो न्यूट्रोफिल्स जो होते हैं वो भी कैसे होते हैं, वो भी फैगोसाइटिक होते हैं। लेकिन यहाँ पे इसने क्या बोला है, एक वर्ड ऐड करा है, दैट इज रैपिडली। रैपिडली यानी कि फास्ट, जल्दी कौन करता है, तो न्यूट्रोफिल्स का एक्शन जो है, ठीक है, उसको थोड़ा फास्ट किया जाता है। न्यूट्रोफिल्स का जो एक्शन है, ठीक है, उसको, उसका एक्शन थोड़ा फास्ट होता है कंपेयर टू मोनोसाइट्स, ये थोड़े फास्ट होते हैं कंपेयर टू मोनोसाइट्स, ठीक है। चलो जी आगे चलें, ठीक है, ओके, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है क्वेश्चन नंबर 33, यहाँ पे देख सकते हैं, ये देखो एरिथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिसिस का यहाँ पे केस दे रखा है एक। इस क्वेश्चन में हम लोगों से पूछा गया है कि child death may occur in marriage of R H positive man and R H positive women, ठीक है। दूसरा यहाँ पे पूछा गया आप लोगों से क्या, R H positive man and R H negative women. जी क्या दिक्कत है बेटा बोलिए, एक मिनट रुको, मेरे को चैट सेक्शन दिख नहीं रहा है। हाँ ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे R H negative man and R H negative women, R H negative man and R H positive women. किस केस में हमारा sir R H positive female, हाँ R H positive male and female negative, सही है। आयुष सही है, ठीक है। पुष्पराज डी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। ये केस अगर किसी को समझना है इन डिटेल तो मेरे लास्ट लेक्चर में ही मैंने इसको अच्छे तरीके से समझाया था, आप वहां पे इसको देख सकते हैं, ठीक है।
चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। आरबीसीज जो होते हैं हमारे does not occur in, RBCs हम लोगों को किसमें देखने को नहीं मिलते हैं? फ्रॉग में, काउ में, कैमल में, कॉकरोच में, ठीक है। अच्छा, अब इसके ऊपर भी ना ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, लोड नहीं लगाना है, ठीक है। फ्रॉग का ब्लड आप लोगों ने कभी, सॉरी फ्रॉग कह रहा हूँ, कॉकरोच को आप लोगों ने देखा होगा, ठीक है। हो सकता है कि बहुत सारे लोगों ने कॉकरोच को मारा भी होगा। तो जब उसको मारते हैं तो उसका ब्लड ना, उसका थोड़ा मतलब रेड तो निकलता है, क्योंकि उसके अंदर ना हीमोग्लोबिन प्लाज्मा में होता है, आरबीसीज नहीं होते हैं वहाँ पे, थोड़ा सा रेड दिखता है, ठीक है। बट उसका ब्लड जो होता है, अगर आप ध्यान से, मतलब ध्यान से तो कैसे देख सकते हो, बट उसका जो हीमोग्लोबिन होता है, जो अगर रेड ब्लड निकल भी रहा है तो दैट इज बिकॉज कि उसका जो हीमोग्लोबिन है प्लाज्मा में होता है, ठीक है। तो ये बात याद रखनी है। अच्छा आगे बढ़े, इसमें और कोई क्वेश्चन है? हाँ है। अच्छा बहुत बढ़िया। अब यहाँ पे पूछा है कि ब्रेकडाउन प्रोडक्ट जो होता है किसका, हीमोग्लोबिन का। हीमोग्लोबिन से हमारा क्या बनता है? बिलीरुबिन, बिलीवर्डिन, आयरन और कैल्शियम। अगर हीमोग्लोबिन को तोड़ेंगे, the breakdown product of haemoglobin, उससे हमारा क्या बनता है? बिलीरुबिन, बिलीवर्डिन और क्या कहते हैं हमारा हीमोग्लोबिन। बेटा अगर अभी तक ये पूछना है कि प्लाज्मा क्या होता है तो रहने दो, नीट क्लियर नहीं होगा, कुछ फायदा नहीं है। मेरे को लगता है कभी-कभी बच्चे ना मतलब बहुत ज्यादा वो होते हैं, मतलब काफी खाली होते हैं, ठीक है। कहीं से भी कैसे भी बच्चे जो होते हैं मतलब आ जाते हैं, चीज़ें चलती रहती हैं और <clears throat> अपना काम बनता रहता है उनका। सो आंसर हमारे बच्चों ने दे दिया है, दैट इज ऑप्शन नंबर, क्या बोला है, बी, आयरन बोल रहे हैं बच्चे, आयरन नहीं होता है। और मतलब मैं एक सजेशन देना चाहूँगा कि अगर आप लोग अभी भी वीडियो देख रहे हैं, वैसे तो मतलब मैंने, आ, ब्लॉक ही करवा दिया चैनल से, हाइड ही करवा दिया यूज़र्स को, बट अगर क्या कहते हैं आप लोग अभी वीडियो देख रहे हैं तो अगर आप लोग सही में, ठीक है, किसी चीज़ की तैयारी कर रहे हैं, किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, तो ऐसे नहीं होती है तैयारी जैसे आपकी चल रही है, है ना। ओके, ऋषभ रंजन जी पूछ रहे हैं प्लाज्मा क्या होता है। आ, ऋषभ, एक सजेस्ट करूंगा मैं वीडियो मेरे कल के चैनल, इसी चैनल के ऊपर कल की वीडियो डली हुई है, आप उसको देख सकते हैं। प्लाज्मा कुछ भी नहीं है, लिक्विड पार्ट जो होता है ब्लड का उसको हम प्लाज्मा कहते हैं, दैट्स इट, ठीक है। ब्लड के अंदर जो लिक्विड वाला पोर्शन होता है उसको हम प्लाज्मा कहते हैं। अच्छा, अब बच्चों ने यहाँ पे हीमो, आयरन मार्क करा है। हीमोग्लोबिन जब टूटता है तो बेटा उससे हमारा एक बनता है bile pigment, that is bilirubin, ठीक है। हमारा बिलीरुबिन बनता है जब हीमोग्लोबिन, जैसे अगर अपने आरबीसीज वगैरह जो स्प्लीन होता है, आरबीसीज वगैरह को ब्रेक करता है, या आरबीसीज वगैरह को जब हीमोग्लोबिन को डाइजेस्ट किया जाता है, तोड़ा जाता है, तो उससे आयरन नहीं निकलता है, बिलीरुबिन बनता है, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चे, अ, कैल्शियम भी कह रहे हैं, बट यहाँ पे आंसर हमारा क्या होगा, इस कॉन्सेप्ट को एक बार रीड भी कर लेते हैं।
चलो ये देखो, ठीक है, तो बिलीरुबिन, ये देखो एक बार इसको रीड कर लेते हैं, आप लोगों को क्लैरिटी मिल जाएगी। Haemoglobin of erythrocyte split off करता है into haem and globin part. The core of iron haem is salvaged bound to protein as, uh, haemosiderin, ये तो छोड़ दो, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे बोला गया है कि हीम पार्ट को निकाल दिया जाता है फॉर रीयूज, ठीक है, और जो रिमेनिंग पार्ट होता है, the remaining of the haem group is degraded to bilirubin, a yellow pigment that is released into blood. Bilirubin जो होता है is picked up by liver cells which in turn secrete करते हैं it into intestine when it is metabolized to, where it is metabolized to urobilinogen. अब यहाँ पे मैं आप लोगों को ना एक चेन समझा देता हूँ कि यहाँ पे हो क्या रहा है, ठीक है। ये काफी इंपॉर्टेंट है और हो सकता है एग्जाम में कहीं ना कहीं से रिलेट करके इस क्वेश्चन को पूछ लिया जाए। बेसिकली हेमोग्लोबिन जो है, ठीक है, हेमोग्लोबिन से सब कुछ हटा दिया जाता है, इसके आयरन को रख लिया जाता है बस यूज करने के लिए। हेमोग्लोबिन को डिग्रेड करके क्या बना दिया जाता है, बिलीरुबिन। अब ये बिलीरुबिन जो है ये ब्लड में फ्लो करता रहता है और इसको कौन पकड़ लेता है, इसको पकड़ लेता है लिवर, ठीक है। एंड बिलीरुबिन एंड बिलीवर्डिन आप लोगों को पता है लिवर के अंदर क्या कहते हैं, पिगमेंट्स होते हैं, ठीक है। सो उसको ये बिलीरुबिन पकड़ लेता है, सॉरी लिवर पकड़ लेता है। अब आप लोगों को पता है कि बाइल जब हमारा सिक्रीट होता है, बाइल का फंक्शन क्या है, इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट्स। तो बाइल सिक्रीट जब होते हैं तो उसके अंदर बाइल सॉल्ट्स भी होते हैं, बाइल पिगमेंट्स भी होते हैं। सो बिलीरुबिन वगैरह वहां पे सिक्रीट होते हैं, इंटेस्टाइन में आते हैं। वहां पे बिलीरुबिन जो होता है हमारा एक और पिगमेंट में कन्वर्ट हो जाता है, दैट इज यूरो, यूरोबिलिनोजन, यूरोबिलिनोजन, बिलिनोजन, ठीक है। अच्छा, अब ये यूरो, यूरोबिलिनोजन जो होता है हमारा, ये बेसिकली अपना फिर से ब्रेक होता है और किसमें कन्वर्ट होता है, यूरोबिलिन, यूरोबिलिन। ये यूरोबिलिन जो होता है it gives yellow colour to faeces, ठीक है। तो जो येलो कलर होता है ना फीसिस का, ठीक है, वो इसी वजह से होता है। तो फीसिस का जो येलो कलर है it is because of urobilin, ठीक है। तो ये बात मैं आपको बताना चाह रहा था, इस लाइन को आप नोट कर सकते हैं, काम की लाइन है। Okay Rishabh, Doubtnut learn and fun का क्या कहते हैं हमारा एक चैनल है, आप वहां पे जा सकते हैं। वहां पे हम लोगों ने बहुत सारे सेशन कर रखे हैं कि टेंथ के बाद स्ट्रीम सिलेक्शन कैसे करें, कैसे ना करें, ठीक है। तो लर्न एंड फन का एक चैनल होगा, Doubtnut लर्न एंड फन है उसका नाम। आप वहाँ पे जाके अभी दो दिन पहले ही वीडियो डाल रखी है, उस पर और भी वीडियोस हम लोग डालेंगे regarding NEET exam, regarding JEE exams, ठीक है। तो आप वहाँ पे जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। चलो आगे चलते हैं, इसको लिख लेना भैया, इंपॉर्टेंट है। Now next is one of the factors required for maturation of erythrocytes. Erythrocytes के लिए कौन सा फैक्टर इंपॉर्टेंट होता है, उनके मैच्योरेशन के लिए कौन सा फैक्टर इंपॉर्टेंट होता है? Vitamin D, <coughs> vitamin A, vitamin B twelve या विटामिन सी। कौन सा फैक्टर इंपॉर्टेंट होता है फॉर द मैच्योरेशन ऑफ हमारा एरिथ्रोसाइट? चलो जी बताओ विच फैक्टर इज इंपॉर्टेंट या विच फैक्टर इज या विच विटामिन भी कह सकते हैं is important for the maturation of हमारे आरबीसीज। फटाफट आंसर करेंगे सारे के सारे बच्चे। अंकित काम की बात करते हैं मेरे ख्याल से, है ना? क्वेश्चन का आंसर आपसे पूछा गया, आप आंसर दे दीजिए। क्या आंसर होगा? हाँ ऑफ कोर्स सर, तो बता दो ऑफ कोर्स सर कौन सा होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हमारे बच्चे जो हैं कुछ कुछ कह रहे हैं vitamin B twelve, that is correct choice. Vitamin B twelve एक इंपॉर्टेंट विटामिन है for the maturation of RBCs. तभी हम कहते हैं कि अगर जैसा हम लोगों ने देखा था उस वाले क्वेश्चन में किसका इनडायरेक्ट रिलेशन होता है, कौन से गैस्ट्रिक सेल्स का इनडायरेक्ट रिलेशन होता है with the maturation of RBCs, तो विटामिन बी ट्वेल्व जो होते हैं उसका एब्जॉर्प्शन कौन करवाता है? कैसल्स इंट्रिंसिक फैक्टर। और कैसल्स इंट्रिंसिक फैक्टर को कौन सिक्रेट करता है? पैराइटल सेल्स। तो पैराइटल सेल्स का इनडायरेक्ट रिलेशन होता है रिगार्डिंग विद या कह सकते हो विद मैचुरेशन ऑफ हमारे, अ, आरबीसीज। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दे रखा है, अ, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन इज कि द हेमरेजिक डिसीज जो होती है of newborn disease is caused due to. Haemorrhagic disease का मतलब क्या होता है कि जो न्यू बॉर्न्स होते हैं कभी-कभी उनकी बॉडी से ज़्यादा ब्लड वगैरह फ्लो करता है या मतलब ब्लड क्लॉटिंग इतने अच्छे तरीके से नहीं हो पाती। ठीक है, तो हाँ विटामिन बी ट्वेल्व ठीक है। सो उनकी बॉडी के अंदर ब्लड क्लॉटिंग अच्छे तरीके से नहीं हो पाती, चोट लगती है तो ज़्यादा ब्लड फ्लो करता है, या ब्लड वेसल्स के अंदर भी क्या कहते हैं थोड़ा मतलब चीज़ें ज़्यादा खराब हो रखी होती हैं। So what is the reason behind this? Haemorrhagic disease of newborn disease या sorry newborn is caused due to deficiency of vitamin A, B, B twelve या के। आपको सिंपल सा लॉजिक लगाना है कि हमने क्या बोला हेमरेजिक डिसीज, और मैंने आप लोगों को हिंट भी दिया कि चोट लग जाती है तो उनका ब्लड क्लॉट नहीं हो पाता अच्छे तरीके से। ठीक है, सो एक सिंपल सा लॉजिक लगाओ कि कौन सा ऐसा विटामिन है जो ब्लड क्लॉटिंग के अंदर पार्टिसिपेट करता है, एंड इस विटामिन का मैंने जिक्र भी किया था अगर आप लोगों ने लेक्चर अच्छे से देखा है तो। ठीक है बेटा, विटामिन बी ट्वेल्व आरबीसीज के फॉर्मेशन के लिए जरूरी है कार्तिकेय, वो क्लॉटिंग के लिए नहीं है। वो विटामिन बी ट्वेल्व जो है दैट इज आरबीसीज के फॉर्मेशन के लिए जरूरी है। यहाँ पे क्या बोला है हेमरेजिक, हेमरेजिक मतलब कि ब्लड क्लॉट नहीं हो पा रहा, चोट लगती है कि ब्लड काफी ब्लड वेसल से ब्लड फ्लो कर रहा है, ठीक है, क्लॉट नहीं हो पा रहा है।
विटामिन के जो होता है, विटामिन के, ठीक है, it is important for formation of जो हमारी क्लॉटिंग प्रोटीन्स होती हैं, जैसे कि थ्रोम्बो, प्रोथ्रोम्बिन हो गया, फाइब्रिनोजन हो गया, ठीक है, उन सब के फॉर्मेशन के लिए vitamin K is very important, है ना। सो विटामिन के यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अगर ये हमसे बोलता अनीमिया वगैरह से सफर कर रहा है या आरबीसी का एरिथ्रोसाइट्स का मैचुरेशन नहीं हो रहा है, तो फिर क्या कहते हैं हम उस केस में जा सकते थे, दैट इज अपना क्या, अपना बेसिकली कह लो कि विटामिन बी ट्वेल्व की तरफ जा सकते थे, बट ऐसे नहीं होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे, यहाँ पे देखो आ भी गया, विटामिन के जो होता है is required for formation of thromboplastin, conversion of fibrinogen to fibrin, conversion of prothrombin to thrombin या सिंथेसिस ऑफ प्रोथ्रोम्बिन। तो जैसे कि अभी मैंने बोला कि जो विटामिन के होता है it is usually essential for formation of, ठीक है, कैंसर वालों में फाइब्रिनोजन, फाइब्रिनोजन समझा नहीं मैं, ठीक है, ओके, ठीक है, ओके, हाँ देखो कैंसर वाले केस में नंबर ऑफ क्या कहते हैं आरबीसीज वगैरह जो है या डब्ल्यूबीसीज वगैरह वो बढ़ता है, उसमें ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। फाइब्रिनोजन का उतना कुछ इंपैक्ट नहीं होता है, फाइब्रिनोजन एक प्रोटीन है एंड कैंसर्स में यूजुअली सेल्स का अनलिमिटेड डिविजन होता है, फाइब्रिनोजन का कुछ खास रोल नहीं आएगा। इस केस में क्या हो सकता है, इस केस में ये हो सकता है बेसिकली हमारा कि विटामिन के जो होता है is required for formation of, यहाँ पे पूछा गया थ्रोम्बोप्लास्टिन, तो थ्रोम्बोप्लास्टिन वगैरह जो होता है हमारा सीरीज ऑफ कैस्केड रिएक्शंस वगैरह से बनता है, ठीक है। कन्वर्जन के लिए हमारे पास थ्रोम्बोप्लास्टिन है ही है, सो इसके लिए थ्रोम्बिन है, प्रोथ्रोम्बिन के कन्वर्जन के लिए हमारे पास थ्रोम्बो क्या कहते हैं प्लास्टिन है ही। अब बचा है सिंथेसिस ऑफ प्रोथ्रोम्बिन या formation of thromboplastin. So prothrombin के सिंथेसिस के लिए जो फाइब्रिनोजेंस वगैरह सिंथेसिस होती हैं उसके लिए विटामिन के इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। चलिए जी आगे चलते हैं। यहाँ पे हमारा बेसिकली अच्छा एक और चीज मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूंगा, वैसे अगेन फिर से कह रहा हूं मैं, ठीक है, आप लोग को ये पीडीएफ मिलेगी तो कुछ स्पेसिफिक चीजों पे नजर रखना है। जैसे कि हमने बोला कि यार ठीक है हमारा जो विटामिन के है वो प्रोथ्रोम्बिन के लिए एसेंशियल है, बट प्लीज ये देखो याद रखना कि विटामिन के को फाइलोक्विनोन भी बोलते हैं, क्या कहते हैं, फाइलोक्विनोन भी बोलते हैं। तो कल को हो सकता है विटामिन के ना दे, हो सकता है विटामिन के नाम दे दे, ठीक है, तो ये चीज भी आप लोगों को पता होनी चाहिए। ओके चलो नेक्स्ट यहाँ पे क्या बोला गया है, अब थोड़ा सर्कुलेटरी सिस्टम के ऊपर आ गए हैं हम लोग, ठीक है, थोड़ा सर्कुलेटरी सिस्टम के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे बोला गया है द क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स जो होता है in standard ECG represents depolarization of auricles, depolarization of ventricles, repolarization of ventricles और रिपोलराइजेशन ऑफ ऑरिकल्स। अब आप लोगों को जरा एक क्या कहते हैं चीज हम यहाँ पे बता देते हैं हमारा, हाँ ईसीजी की अगर वेव आप देखेंगे तो कुछ इस तरीके की होती है, ठीक है, फिर यहाँ पे एक वेव आती है, थोड़ा और अच्छे तरीके से इसको मैं पतले से बनाऊंगा तो दिखेगा नहीं, कोई बात नहीं। तो इस तरीके से ऐसी वेव आती है, फिर ऐसे कॉम्प्लेक्स आता है हमारा, फिर एक यहाँ पे वेव आती है, फिर ऐसे चलता है अपना, कुछ इस तरीके का ईसीजी होता है, ठीक है। अच्छा, इसको हम कहते हैं पी, दिस इज हमारा क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स, यहाँ पे एक टी वेव आती है, ऐसा होता है ईसीजी। आप लोगों ने डायग्राम देखा है, है ना। पी वेव जो होती है हमारी, ये रिप्रेजेंट करती है क्या, depolarization of auricles, depolarization of auricles, और वी कैन से ये रिप्रेजेंट करती है contraction of, contraction of, of auricles, ठीक है। क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स जो होता है हमारा, ठीक है सर मैं, हाँ ठीक है, क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स जो होता है ये पूरा का पूरा ये वाला पोर्शन रिप्रेजेंट करता है हमारा क्या, पूरा बिगिनिंग, ठीक है, ऑफ वेंट्रिकल सिस्टोल, ये कह सकते हैं बिगिनिंग ऑफ डीपोलराइजेशन, सब कुछ। तो डीपोलराइजेशन कह लो या कॉन्ट्रैक्शन कह लो किसका, या स्लैश कॉन्ट्रैक्शन कह लेते हैं किसका, ऑफ वेंट्रिकल्स, ऑफ वेंट्रिकल्स, ठीक है। बचा हमारा यहाँ पे क्या, एक टी वेव। टी वेव जो होता है इट रिप्रेजेंट्स रिपोलराइजेशन, रिपोलराइजेशन, और आप कह सकते हैं रिलैक्सेशन, रिलैक्सेशन ऑफ, ऑफ वेंट्रिकल्स। अच्छा जी, ये बात सबको आई गेस बेसिक आइडिया होगा, इन तीनों चीजों का याद होगा, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, ये बेसिक आइडिया आप लोगों का होगा, ठीक है, <coughs> इतना आइडिया है, इसमें कोई परेशानी नहीं है। अब इसमें हम लोगों से बेसिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि पी वेव क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, टी वेव क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स क्या रिप्रेजेंट कर रहा है। आप लोगों की एनसीईआरटी में एक और लाइन लिखी है कि आप number of QRS complex count करके ये भी बता सकते हैं कि कितनी हार्ट बीट है, ठीक है, एंड ऑल ये सारी चीजें बता सकते हैं। अब एक कभी-कभी हम लोगों के सब, मतलब ना उसमें क्वेश्चन में या कैसे क्वेश्चन बन जाते हैं कि यार ये बताओ ठीक है सर, आपकी लाइव क्लास नहीं देखी बट रिकॉर्डेड क्लास देखती हूँ जी, बहुत बहुत शुक्रिया दिव्या। ठीक है, तो ये वाला टॉपिक मैंने अभी नहीं करवाया था, इसलिए मैं इसको थोड़ा अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करवा रहा हूँ। ठीक है, अब इसमें कभी-कभी हम लोगों से क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि यार ये बताओ कि यहाँ पे डीपोलराइजेशन हो रहा है, यानी कि कॉन्ट्रैक्शन ऑफ ऑरिकल्स दिख रहा है, रिलैक्सेशन ऑफ ऑरिकल्स क्यों नहीं दिखता? पहले तो आप लोगों से सिंपल से सवाल पूछेंगे कि पी या क्यू आर एस या टी वेव क्या रिप्रेजेंट करता है। दूसरा आप लोगों से पूछ सकते हैं कि यहाँ पे पी वेव जो है वो डीपोलराइजेशन दिखा रही है, यानी कि कॉन्ट्रैक्शन ऑफ ऑरिकल दिखा रही है, बट हमारा वो क्या कहते हैं रिपोलराइजेशन यानी कि रिलैक्सेशन ऑफ ऑरिकल्स क्यों नहीं दिखाती है। ठीक है, हाँ बेटा, डेली क्लास 12 बजे शुरू होती है। सर डीपोलराइजेशन को हिंदी में क्या कहते हैं? कार्तिकेय, मैं सजेस्ट करूंगा कि Doubtnut का एक नीट हिंदी मीडियम का चैनल है, आप वहां पे जाके क्या कहते हैं आ, हिंदी में पढ़ सकते हैं। यार देखो मेरे को हिंदी का इतना आइडिया नहीं है, मैं इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स को पढ़ाता हूँ। ठीक है, सो मेरे को उतना ही पता है, रिलैक्सेशन और कॉन्ट्रैक्शन ही पता है। ठीक है, जब हमारा चैम्बर रिलैक्स करता है, चौड़ा होता है, तो उसको हम मतलब अब यार मैं ऐसे हिंदी में मेरे को नहीं पता डीपोलराइजेशन, बाकी चैनल है, ठीक है, स्पेसिफिक टीचर्स वहाँ पे अवेलेबल हैं, आप वहाँ पे देख सकते हैं। ओके, अंकित, क्लास रात को फिजिक्स की होती है, छः बजे शाम को क्लास फिजिक्स की होती है। और अभी ट्वेल्थ के बाद मेरे ख्याल से कोई बच्चा ऐसा तो है नहीं कि जो बिजी होगा, है ना। ट्वेल्थ के बाद तो अभी आप लोगों की छुट्टियां होंगी, सो मुझे लगता नहीं कि कोई प्रॉब्लम हो सकती है क्लास में। सो बेसिकली यहाँ पे क्या रीजन होता है इसका, देखो जो कॉन्ट्रैक्शन जो होता है ऑरिकल्स का या डीपोलराइजेशन जो होता है ऑरिकल्स का, ये काफी ना लो पावर का होता है, कह सकते हैं काफी माइल्ड होता है। ठीक है, क्योंकि ऑरिकल्स को क्या करना होता है, ऑरिकल्स को ब्लड ऊपर से नीचे भेजना होता है वेंट्रिकल्स में, उसमें से मैक्सिमम 70% ब्लड तो ऐसे ही आ जाता है, बचा खुचा 30% जो ब्लड होता है उसके लिए हल्का सा कॉन्ट्रैक्शन करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन की पावर कम होती है तो रिलैक्सेशन की वेव देखने को नहीं मिलती है। ठीक है, हाँ बहुत सही रिया, सही बात है। दूसरी बात, क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स में हम लोगों को टी वेव देखने को मिलती है क्योंकि वेंट्रिकल्स का कॉन्ट्रैक्शन काफी स्ट्रांग होता है, क्योंकि वेंट्रिकल्स को ब्लड पंप करना होता है कहाँ पे, लंग्स के पास, और एक भेजता है ब्लड को कहाँ पे, पूरी बॉडी में, तो वहां पे स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन होता है, तो जब वो रिलैक्स करते हैं तो वो भी उनका भी रिलैक्सेशन भी काफी स्ट्रांग होता है, तो उसकी एक हमें छोटी सी wave that is T wave दिख जाती है। चलो जी, तो यहाँ पे पूछा था कि क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स जो होता है वो क्या रिप्रेजेंट करता है, सो आंसर क्या हो जाएगा, depolarisation of ventricles, that is option number B. ठीक है, ओके, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हमारा करेक्ट चॉइस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पे पूरा का पूरा क्या कहते हैं आप लोगों को एक्सप्लेनेशन दे रखा है ऑफ ईसीजी, आप इसको रीड भी कर सकते हैं बाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे हमारा क्या है, इस क्वेश्चन में हम लोगों से पूछा गया है basically the all the components of nodal tissue are auto excitable, why does S A node act as the normal pacemaker. ठीक है, SA node has lowest rate of depolarization. SA node is only component to generate the threshold potential. Only SA node can convey the action potential to the other components. SA node has the highest rate of depolarization. So हमने क्या बोला कि जितने भी कंपोनेंट्स होते हैं नोडल टिश्यू के, जैसे कि आपको पता है सबसे कोने में साइनो एट्रियल नोड होती है, फिर जैसे मतलब अगर, अ, एट्रियम की बात करूँ तो राइट एट्रियम के कॉर्नर में साइनो एट्रियल नोड होती है, फिर अपने जो राइट एट्रियम होता है उसके लेफ्ट कॉर्नर में एस ए नोड, अ, एवी नोड होती है, तो वो भी ऑटो एक्साइटेबल है। लेकिन एसए नोड ही क्यों शुरुआत करता है, क्यों नहीं एवी नोड शुरू कर सकता है, ये बताइए क्या रीजन हो सकता है इसका। ठीक है, हमेशा एसए नोड से ही शुरुआत क्यों होती है, या ऐसे, अब इसमें एक और क्वेश्चन बन सकता है कि एसए नोड को ही पेसमेकर बोलते हैं, एवी नोड को क्यों नहीं बोलते, एवी नोड को पेस सेटर क्यों बोलते हैं। ठीक है, बच्चे कह रहे हैं option number B, only SA node can convey the action potential, sorry SA node is the only component to generate the threshold potential. देखो अब ये जो स्टेटमेंट है ना, इसको तो क्वेश्चन इनकरेक्ट कर रहा है। कैसे कर रहा है? All the components of nodal tissue are auto excitable, सारे के सारे ऑटो एक्साइटेबल हैं। यहाँ पे लिखा है SA node is only component to generate the threshold potential. SA node नहीं कर सकता है, सब कर सकते हैं, एवी नोड भी कर सकता है, लेकिन एसए नोड को ही हम क्या बोलते हैं, पेस मेकर बोलते हैं, क्योंकि SA node has highest rate of depolarization. SA node के अंदर कॉन्ट्रैक्शंस जो होती हैं या एसए नोड के अंदर एक्साइटेशंस जो होती हैं फास्टर होती हैं, तो फास्टर एक्साइटेशंस होती हैं तो वो आगे जल्दी जल्दी जाती हैं और हार्ट के पूरे, मतलब पूरे हार्ट में अच्छे से स्प्रेड करती हैं। एवी नोड का डीपोलराइजेशन जो होता है थोड़ा स्लो होता है। अगर एवी नोड से शुरुआत होती तो आगे वेव्स थोड़ी स्लो जाती हैं, ठीक है। एसए नोड का थोड़ा फास्ट होता है तो पूरे हार्ट में एंटायरली जल्दी से वो स्प्रेड कर जाती हैं। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट चॉइस है। अगर आप इसका यहाँ पे देखेंगे तो रीजन भी पढ़ सकते हैं। The nodal musculature has ability to generate action potential without any external stimuli. हमारा हार्ट जो होता है मायोजेनिक होता है, ठीक है, यानी कि ऑटो एक्साइटेबल होता है। अच्छा, the number of action potentials that could be generated in minute vary करते हैं डिफरेंट पार्ट ऑफ सिस्टम में। अच्छा, जैसे एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे लिखा होगा, देखो, साइनो एट्रियल नोड जो होता है it can generate maximum number of action potential that is 70 to 75, highest number of depolarization, and इसीलिए इनिशिएट करता है। जो हमारा एवी नोड है अगर वो शुरुआत करता तो उसके मैक्सिमम नंबर्स जो हैं कुछ मेरे ख्याल से 40 टू 50 के बीच में रेंज करते हैं। तो एसए नोड का जो एक्शन पोटेंशियल जो होता है, या कह सकते हैं नंबर ऑफ एक्साइटमेंट्स जो होती हैं, नंबर ऑफ डीपोलराइजेशन जो होती है वो कम होती हैं और हमें चाहिए ज़्यादा, ठीक है। तो इसलिए हमेशा एसए नोड से ही इंपल्स शुरू होती है। याद रहेगा, कोई परेशानी तो नहीं है इस क्वेश्चन में, यहाँ तक बात क्लियर है।
अच्छा, आगे बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन में पूछा गया आप लोगों से, a specialised nodal tissue embedded in lower corner of right atrium close to AV septum delays the spreading of impulse to heart apex for about 0.1 seconds. This delays allow. अब देखो ऐसे नोड से एवी नोड पे क्या गया है, ऐसे नोड से एवी नोड पे इंपल्स गया है। अब ये जो एवी नोड होता है 0.1 सेकंड का डिले करता है, उसके बाद वेंट्रिकल्स पे इंपल्स भेजता है। इसका क्या बेनिफिट है? Blood to enter aorta, the ventricles to empty completely, blood to enter pulmonary arteries, the atria to empty completely. Simple सा लॉजिक है, ध्यान से सोचो, ध्यान से लॉजिक लगाओ। ऐसे नोड से हमारी क्या कहते हैं वेव शुरू हो रही है, वो गई एवी नोड पे। ऐसे नोड पूरे के पूरे वेंट्रिकल्स को कवर करता है, ठीक है। एवी नोड पे 0.1 सेकंड का डिले आता है, उसके बाद इंपल्स आगे जाती है जो कि वेंट्रिकल्स का कॉन्ट्रैक्शन करवाती है। तो उस 0.1 सेकंड के डिले का क्या बेनिफिट है? Ventricles to ensure com-, uh, the ventricles to ensure completely, ventricles to empty completely. अच्छा, ओके। और बाकी बच्चे जो है क्या ऑप्शन कहना चाहेंगे? सी, मान लो यहाँ पे हमारे चार चैम्बर से मैं ऐसे ड्रॉ कर देता हूँ, ठीक है। हमारा हार्ट ऐसा नहीं होता है, आई नो, बट मैं ऐसे ड्रॉ कर देता हूँ। ये हमारा एक चैम्बर है, ठीक है, और यहाँ पे हमारा दूसरा चैम्बर है। चार चैम्बर्स हो गए। This is right atrium, this is left atrium, this is left ventricle, this is, uh, right ventricle. यहाँ पे हमारा क्या है, दिस इज एस ए नोड, यहाँ पे हमारा क्या है, एवी नोड, ठीक है। अगर यहाँ से इंपल्स शुरू हो रही है, यहाँ से इंपल्स शुरू हो रही है एस ए नोड से, तो इंपल्स जब शुरू होती है, इंपल्स जब किसी चैम्बर पे पहुँचती है तो उस चैम्बर का क्या होता है, कॉन्ट्रैक्शन होता है, ठीक है, और वी कैन से डीपोलराइजेशन होता है, डीपोलराइजेशन होता है। अब इंपल्स जब एवी नोड पे पहुँच जाएगी तो यहाँ पे 0.1 सेकंड्स का डिले आएगा, 0.1 सेकंड्स का डिले आएगा, 0.1 सेकंड इंपल्स रुकेगी। उसके बाद यहाँ पे पुरकिंजी फाइबर्स कह सकते हैं बंडल ऑफ हिस के थ्रू वेंट्रिकल्स के ऊपर जाएगी और वेंट्रिकल्स का क्या करवाएगी, कॉन्ट्रैक्शन करवाएगी। वेंट्रिकल्स का क्या करवाएगी, कॉन्ट्रैक्शन करवाएगी या डीपोलराइजेशन करवाएगी। सिंपल सा जो 0.1 सेकंड का डिले आता है वो क्यों आता है, देखो इंपल्स अगर यहाँ से शुरू हो रही है और एवी नोड पे पहुँच रही है तो वो क्या करेगा, वो वेट करेगा एवी नोड कि सारे के सारे एट्रियम्स जो हैं अच्छे से स्क्वीज होके खाली हो जाएँ। कुछ बच्चों ने बोला है वेट करता है वेंट्रिकल्स के लिए टू एम्प्टी कंप्लीटली। वेंट्रिकल्स तो वैसे भी क्या कहते हैं हमारे अभी कॉन्ट्रैक्ट कर ही नहीं सकते ना, क्योंकि अभी एवी नोड से हमारा शुरू नहीं हुआ है, तो वेंट्रिकल्स तो वैसे भी नहीं हमारे कॉन्ट्रैक्ट कर सकते। दूसरी बात आप लोगों को पता है कि जॉइंट डायस्टोल, जब सारे के सारे हमारे हार्ट के चैम्बर्स रिलैक्सिंग स्टेज पे होते हैं तो वेंट्रिकल से हमारा 70% के आसपास ब्लड तो 70% ब्लड तो डायरेक्टली, सॉरी एट्रियम से 70% ब्लड तो डायरेक्टली वेंट्रिकल्स में आ जाता है, तो वेंट्रिकल्स तो यूजुअली इतने एम्प्टी रहते ही नहीं है, वेंट्रिकल्स के अंदर तो ब्लड डायरेक्टली आ जाता है। तो जो 0.1 सेकंड का डिले आता है, एवी नोड वेट करता है कि सारे के सारे वेंट्रिकल्स अच्छे तरीके से खाली हो जाएं, एंड उसके बाद इंपल्स भेजता है कहाँ पे, वेंट्रिकल्स के पास, और फिर वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और ब्लड को आउटा में या पल्मोनरी आर्टरी में भेजते हैं। हाँ, so for atria to empty यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होगा, that is option number D. तो जिन बच्चों ने ऑप्शन नंबर बी बोला था पहले, सो उनको मैं जरा करेक्ट कर दूं, डी हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर था। चलो बहुत सही, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे हम लोगों से पूछा गया है कि what would be the heart rate of a person if cardiac output जो होता है इज 5 लीटर, ब्लड वॉल्यूम जो होता है in ventricles at the end of diastole is 100 ml and at the end of ventricle systole is 50। ठीक है, तो कार्डियक आउटपुट जो है आप लोगों को दे रखा है कितना, 5 लीटर दे रखा है, एंड ब्लड वॉल्यूम जो होता है in ventricles at the end of diastole, diastole के बाद कितना है, यानी कि वेंट्रिकल्स डायस्टोल रिलैक्सेशन के बाद is 100 ml and at the end of ventricle systole is 50 ml। ठीक है, बताओ, ये थोड़ा सा न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को हम लोगों को एक फॉर्मूले से सॉल्व करना पड़ेगा। मैं आप लोगों को फॉर्मूला बता देता हूं। <coughs> आप लोगों ने एक केस पढ़ा होगा, ठीक है, कार्डियक आउटपुट जो होता है हमारा, cardiac output is equal to is equal to stroke volume, stroke volume, ठीक है, volume multiply by heart rate, multiply by heart rate. तो आपको यहाँ पे क्या निकालना है, आपको निकालना है हार्ट रेट। ठीक है, सो आप स्ट्रोक वॉल्यूम को यहाँ पे नीचे ला सकते हैं, तो कार्डियक आउटपुट अपॉन में stroke volume is is equal to heart rate, इस फॉर्मूले से निकालना है। अब आप लोगों को ये डिसाइड करना है, कार्डियक आउटपुट तो अपने को पता है 5 हो गया, ठीक है, 5 लीटर। अब आपको ये देखना है कि भैया मैं यहाँ पे वैल्यू कौन सी रखूं स्ट्रोक वॉल्यूम पे, डायस्टोल वाली रखूं या सिस्टोल वाली रखूं। ठीक है, क्या आंसर होगा बताओ इसमें, बताइए। तो अगर स्ट्रोक वॉल्यूम की बात करें हम लोग, तो स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है, volume of blood pumped by each ventricles. Ventricles जो है हमारे कितना वॉल्यूम ऑफ ब्लड पंप करते हैं, यानी कि वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन के बाद कितना ब्लड हमारा निकल रहा है, है ना। तो 5 लीटर है, तो 5 लीटर को पहले एमएल में कन्वर्ट कर देते हैं और इसको डिवाइड कर देते हैं 50 से। अब तो कितना आ जाएगा, 100 आ जाएगा। ये लो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हमारा करेक्ट चॉइस हो गया। क्या दिक्कत है बताओ, कोई दिक्कत थोड़ी ना है। बेटा अमित, वो आप Doubtnut NEET Hindi medium channel पे जाकर के बात करिए उसकी, वहां पे आप लोगों को बता देंगे पार्थ सर, ठीक है। चलो जी, तो यहाँ पे आप देख भी सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे अपना स्ट्रोक वॉल्यूम दिखा रखा है कितना, 50, और उस बेसिस पे कैलकुलेशन कर दी है, इसको देख लेना। चलो जी, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। ये क्वेश्चन भी काफी इंटरेस्टिंग सा दिख रहा है मेरे को, इसको थोड़ा छोटा करना पड़ेगा क्या? नहीं, बस यहाँ पे सिंपल सी चीज पूछी गई है। हाँ जी, थोड़ा सा और ऊपर कर दें, एक मिनट रुको, इसको थोड़ा सा छोटा, अरे यार ठीक है, okay. So options I guess आप लोगों को भी एक नहीं दिख रहा है, ठीक है। अब उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को सारे के सारे ऑप्शंस दिख रहे होंगे, ठीक है, और वर्ड भी दिख रहे हैं शायद। इसको मैं जूम करूंगा तो फिर से इसमें कुछ दिक्कत आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा गया है कि पी वेव जो होता है हमारा क्या रिप्रेजेंट करता है, क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स जो होता है क्या रिप्रेजेंट करता है, टी वेव दिख रहा है क्या ये? इसको थोड़ा बड़ा करूं मैं, चलो अब तो दिख रहा होगा मेरे ख्याल से, हाँ अब सही है, सही है, सही है, सही है, अब सही है, ठीक है। सो यहाँ पे पूछा गया आप लोगों से, पी वेव जो होता है हमारा क्या रिप्रेजेंट करता है, क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स क्या रिप्रेजेंट करता है, टी वेव क्या रिप्रेजेंट करता है, और अगर टी वेव के साइज में रिडक्शन हो जाए तो वो क्या रिप्रेजेंट करता है। अब हो सकता है कि मेरे को बहुत सारी चीजें नहीं पता, लेकिन मेरे को जो चीजें पता है मैं उसके ऊपर फोकस करूंगा, ठीक है। पी वेव जो होता है हमारा, it represents depolarization of atria, ठीक है। सो ए के साथ हमारा फोर्थ दे रखा है कहां पे, ऑप्शन नंबर हमारे फर्स्ट में और ऑप्शन नंबर डी के अंदर दे रखा है। नाउ क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स की अगर मैं बात करूं तो क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स जो होता है हमारा रिप्रेजेंट करता है डीपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल्स, सही बात है, ठीक है। अगर मैं बात करूं अब टी वेव की, तो टी वेव क्या रिप्रेजेंट करता है, वो रिप्रेजेंट करता है रिपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल्स, तो सी के साथ सेकंड भी आ रखा है, ठीक है। रिडक्शन इन साइज ऑफ हमारा किस में, टी वेव, अगर टी वेव का साइज कम हो जाता है तो उस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, उस कंडीशन को हम कहते हैं coronary ischemia. Now what is this coronary ischemia, किसी को इसका आइडिया है? क्योंकि देखो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये क्वेश्चन थोड़ा मुश्किल था, क्यों? क्योंकि ऑप्शन नंबर ए में भी हमारे सेम थे और फोर्थ में भी सेम थे, ठीक है, बस एक ही में इन्होंने चेंज करा है, डी वाले में ही, थर्ड और फोर्थ, थर्ड और फिफ्थ करा है, ठीक है। सो जो साइज जब टी वेव का कम हो जाता है तो रिप्रेजेंट करता है coronary ischemia. Now what is this coronary ischemia, क्योंकि रिया ने आंसर दिया है ऑप्शन नंबर डी, तो एक बारी पूछ लेते हैं जरा रिया से। चलो जी, हाँ विक्रम सुनाओ, रिया को क्यों सुना रहे हो यार, हमको सुना दो। रिया बेचारी पढ़ रही हैं, आप उनको पढ़ने दीजिए, आप हमें सुनाइए, रिया को परेशान मत करिए, ठीक है। किसी को बात करनी है हमसे करिए, हम कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है।
Any idea about coronary ischemia? एक तो बच्चे हमें क्या कहते हैं, बड़ा वो करते रहते हैं फोन वगैरह, क्लास के टाइम पे भी कर सकते हैं, ठीक है। देखो कोरोनरी इस्कीमिया या मतलब ऐसी सारी कंडीशंस जो होती है ना, ये रिप्रेजेंट करता है क्या, मतलब बेसिकली कोरोनरी वर्ड जो होता है it is related to heart, ठीक है, या आर्टरीज, कोरोनरी मतलब हार्ट आर्टरीज जो होती हैं, या ब्लड वेसल, हार्ट की तरफ जो ब्लड वेसल्स जाती हैं, ठीक है, उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं कोरोनरी। वो ब्लड वेसल्स जो हार्ट की तरफ ब्लड लेके जाते हैं, that are the coronary arteries. Ischemia, अगर हार्ट को अच्छे तरीके से सप्लाई नहीं मिल रहा है ब्लड का, ठीक है, तो that is, that is the कह सकते हैं केस ऑफ कोरोनरी <coughs> कोरोनरी, क्या कह सकते हैं इस्कीमिया। इसको ऐसे अज्यूम करिए कि reduction in size of T wave, T wave क्या रिप्रेजेंट करती है, टी वेव रिप्रेजेंट करती है हमारा रिपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल्स। पहले सारे बच्चे बोलेंगे हाँ कि ना। टी वेव रिप्रेजेंट करती है रिपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल्स। अगर टी वेव के साइज में थोड़ा रिडक्शन आ रहा है या टी वेव का साइज छोटा हो रहा है, यानी कि हमारा कहीं ना कहीं क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स भी थोड़ा छोटा हो रहा होगा। लॉजिकली सोचो, जितना अच्छा क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स होगा उतना ही अच्छा हमारा टी वेव होगा। अगर मेरा टी वेव छोटा हो रहा है तो कहीं ना कहीं क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स भी थोड़ा छोटा हो रहा होगा, यानी कि मेरा वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन जो है और रिलैक्सेशन जो है वो बढ़िया तरीके से नहीं हो रहा है। बढ़िया तरीके से क्यों नहीं होगा? जब हमारे हार्ट को अच्छे तरीके से ब्लड सप्लाई या हमारे हार्ट को अच्छे तरीके से ऑक्सीजन नहीं मिलेगी, सेल्स को अच्छे तरीके से काम करने को नहीं मिलेगा, या मेरे को कोई हार्ट मतलब कह सकते हो डिसीज वगैरह के चांसेस होंगे, उस केस में हमारा क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स छोटा होगा, उस केस वजह से हमारा टी वेव छोटा बनेगा, ठीक है। So it is the case of coronary ischemia, जहां पे हार्ट को ब्लड थोड़ा कम पहुंचता है या हार्ट के पास जब ब्लड नहीं पहुंच पाता तो उसकी मसल्स अच्छे से काम नहीं करती हैं। अल्टीमेटली कोरोनरी इस्कीमिया जो होती है it leads to heart failure, ठीक है, तो वो सारे केसेस की तरफ जाती है ये, but reduction in size it leads to मतलब it is because of coronary ischemia, ठीक है। चलो जी आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसका रीजन यहाँ पे अच्छे तरीके से दे रखा है। ये देखो कोरोनरी इस्कीमिया क्या होता है, व्हेन हार्ट मसल्स रिसीव करते हैं इनसफिशिएंट ऑक्सीजन, ठीक है, तो जब इनसफिशिएंट ऑक्सीजन, ठीक है, जब इनसफिशिएंट ऑक्सीजन मिलती है इनको, बहुत खूब बहुत खूब, हाँ, तो उस केस में होता है। चलो जी आगे यहाँ पे क्वेश्चन दे रखा है हम लोगों को कि यहाँ पे एक कॉलम दे रखा है, इस कॉलम में पूछा गया है क्या है यार, हाँ, यहाँ पे हमें कॉलम दे रखा है, इस कॉलम में हम लोगों को कुछ चीजें दे रखी हैं। फर्स्ट इज ट्राइकस्पिड वाल्व, फिर बाइकस्पिड वाल्व और सेमीलूनर वाल्व, और इसका फंक्शन पूछा है, ठीक है। मैं हमेशा ऐसे याद रखता हूं कि ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड, मेरे को इशारों से याद रहता है कि ट्राइकस्पिड इधर होता है, बाइकस्पिड इधर होता है। Between left atrium and left ventricle, bicuspid का क्या इसके साथ फंक्शन होगा ये आप लोगों को बताना है। तो ट्राइकस्पिड इधर होता है, बाइकस्पिड इधर होता है। ट्राई होता है राइट हैंड साइड पे, तो बिटवीन राइट, कहाँ गया, between right atrium and right ventricle, एक के साथ हमारा आ जाएगा थर्ड, जो कि दे रखा है ऑप्शन नंबर सी में। मेरे को और कहीं पे या और कुछ सोचने की जरूरत ही नहीं है। ऑप्शन नंबर सी मेरा यहाँ पे करेक्ट चॉइस हो जाएगा। बाइकस्पिड हमारा लेफ्ट और एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में होता है, तो सेकंड के साथ फर्स्ट दे रखा है किसमें, सेकंड के साथ फर्स्ट दे रखा है सी में ही। एंड बचा हमारा क्या, सेमिलुनर वॉल्व, जो होता है एट्रियम्स के, कहाँ, सॉरी राइट वेंट्रिकल के बीच में और पल्मोनरी आर्टरी के बीच में, ठीक है। या सेमिलुनर वाल्व हमारी कौन सी होती है, एक तो एट्रियम के, सॉरी वेंट्रिकल के बीच में और पल्मोनरी आर्टरी के बीच में, या हमारा जो होता है क्या कहते हैं, लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में और एओर्टा के बीच में, वो भी सेमिलुनर वॉल्व ही है। सो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हमारा करेक्ट चॉइस होता है। चलो जी इधर आते हैं जल्दी से, ठीक है। नाउ डॉक्टर्स यूज करते हैं हमारे क्या, stethoscope to hear the sounds produced during each cardiac cycle. The second sound is heard when, हमारे हार्ट के अंदर दो साउंड प्रोड्यूस होते हैं, दैट इज लब और डब, ठीक है। सो वो जो लब डब वाले साउंड होते हैं वो किस वजह से प्रोड्यूस होते हैं, किस रीजन से प्रोड्यूस होते हैं, ये आप लोगों को बताना है। तो एवी वाल्व ओपन करता है तो हमारा डब साउंड आता है या सेकंड साउंड आता है। वेंट्रिकुलर वॉल्स वाइब्रेट करते हैं due to gushing in of blood from atria. Semilunar valve close करती है after blood flow into vessels from ventricle, या एवी नोड रिसीव करता है सिग्नल फ्रॉम एसए नोड। बताइए क्या आंसर होगा। सिंपल सी चीज है, लब और डब साउंड। हमारे जब वाल्व क्लोज होते हैं तो दो साउंड प्रोड्यूस होते हैं। एक साउंड हमारा, आ, एवी वाल्व के क्लोजर से बनता है, ठीक है, दैट इज हमारा क्या कहते हैं, आ, जो बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड है, ठीक है, उनके क्लोजर से एक साउंड प्रोड्यूस होता है। दूसरा साउंड प्रोड्यूस होता है because of closure of semilunar valves, यानी कि जो हमारा पल्मोनरी वाल्व होता है और एओर्टिक वाल्व होता है, ठीक है। सो ऑप्शन नंबर सी जो है हमारा that will be the correct choice. Lub और डब साउंड इन दोनों वाल्व के क्लोजर से, एवी वाल्व और एस, अ, अ, सेमिलुनर वाल्व के क्लोजर से हमारा प्रोड्यूस होता है। ऑप्शन नंबर सी, हाँ ठीक है नितिन, हर्षिता सही है। अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या बोला गया है कि which of the following animals has two separate circulatory pathways. और सिंपल सी बात यहाँ पे पूछी गई है, डबल सर्कुलेशन हम लोगों को किसमें देखने को मिलता है, फ्रॉग, लिजार्ड, वेल और शार्क। ये हमारे क्वेश्चंस आप लोगों को सेम मिलते जुलते थोड़े एनिमल किंगडम में भी मिल जाएंगे कि डबल सर्कुलेशन, इनकम्प्लीट सर्कुलेशन किसमें होता है। सो सिंगल सर्कुलेशन हम लोगों को फिशेस में देखने को मिलता है।
इनकम्प्लीट सर्कुलेशन हमारा रेप्टाइल्स में, एम्फीबियंस में होता है, ठीक है, एक्सेप्ट क्रोकोडाइल, उसके अंदर डबल सर्कुलेशन होता है। एव्स के अंदर और मैमल्स के अंदर हमारा डबल सर्कुलेशन होता है। और यहाँ पे हमारी मैमल जो है दैट इज वेल, वेल यहाँ पे हमारी मैमल है, तो मैमल के अंदर हम लोगों को डबल सर्कुलेशन देखने को मिलता है, ठीक है, that is whale, option number C. Now यहाँ पे ईसीजी का एक डायग्राम दे रखा है, इसके ऑप्शंस कहाँ दे रखे हैं यार। यहाँ पे पूछा गया कि पी वेव क्या रिप्रेजेंट करती है एक नॉर्मल पर्सन में, तो पी वेव आपको पता है डीपोलराइजेशन ऑफ एट्रिया, आसान, ठीक है। ऑप्शंस दे रखे होंगे ऊपर की तरफ इन्होंने, ठीक है, एक बार देख लेते हैं। ये देखो यहाँ पे दे रखा है कॉन्ट्रैक्शन ऑफ बोथ एट्रिया, ठीक है। चलो जी आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे पूछा गया bundle of His is part of which of the following organs, heart का पार्ट है, किडनी का पार्ट है, पेनक्रियास का पार्ट है, ठीक है। सो इफ इन केस आपको नहीं पता है तो आपको मैं एक सीक्वेंस बता दूं। यहाँ पे होता है हमारा एसए नोड, फिर यहाँ पे होता है हमारा एवी नोड, ठीक है। एवी नोड से हमारा एक फाइबर निकलता है जिसको हम कहते हैं, अ, बंडल ब्रांच, ये हमारी क्या है, बंडल ब्रांच, ठीक है। फिर यहाँ से हमारे दो पार्टीशंस होते हैं, ठीक है, या इसको आप बंडल ऑफ हिस भी कह सकते हैं। This is bundle of His. Bundle of His divide करता है, ठीक है, लेफ्ट बंडल ब्रांच में और राइट बंडल ब्रांच में, ठीक है। ये हमारा डिवाइड करता है किसके अंदर, लेफ्ट के अंदर, इस तरफ राइट होगा, राइट के अंदर और लेफ्ट के अंदर, ठीक है। और ये बंडल ब्रांच जो है इधर जाके पूरे के पूरे वेंट्रिकल्स को ऐसे कवर कर लेती है, इधर जाके वेंट्रिकल्स को ऐसे पूरा का पूरा कवर कर लेती है, और इसको हम क्या कहते हैं, इनको हम बोलते हैं पुरकेंजी फाइबर्स। तो अगर सीक्वेंस किसी को नहीं पता है तो सीक्वेंस में बता रहा हूं। सबसे पहले एसए नोड, ठीक है, टॉप राइट कॉर्नर पे, फिर लोअर लेफ्ट कॉर्नर पे, lower left corner of right atrium, फिर यहां से बंडल ऑफ हिस निकलता है, बंडल ऑफ हिस से लेफ्ट बंडल ब्रांच और राइट बंडल ब्रांच, और वो बनाता है पुरकेंजी फाइबर्स, ठीक है। तो ये सीक्वेंस पता होना चाहिए कि पुरकेंजी फाइबर्स कहाँ पे होते हैं, तो ये होते हैं वेंट्रिकल्स पे, वेंट्रिकल्स पे, ठीक है। बंडल ऑफ हिस हमारा कहाँ पे होता है, ये होता है हमारा एवी सेप्टम पे, एवी सेप्टम पे। तो ये सारी बातें पता होनी चाहिए। एवी सेप्टम से निकलता है और वेंट्रिकल्स के बीच में जाता है, ओके। चलो यहाँ पे पूछा गया है कि बंडल ऑफ हिस किसका पार्ट है, तो हमारे हार्ट के अंदर जो नोडल टिश्यू होता है, कंडक्टिंग सिस्टम जो होता है, उसका पार्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे हमारा क्या दे रखा है, इफ ड्यू टू, एक मिनट रुको, हाँ, if due to some injury chordae tendineae, अब ये हो सकता है बहुत सारे बच्चों को पता ही ना हो कि कॉर्डे टेंडिनाई क्या होता है। Chordae tendineae of tricuspid valve of human heart is partially non functional, what will be the immediate effect? Chordae tendineae अगर नॉन फंक्शनल है या अच्छे से काम नहीं कर पा रहा है तो क्या होगा? Flow of blood into aorta will be slow down, Pacemaker will stop working, the blood vessel will tend to flow back into left atrium, flow of blood into pulmonary artery will be reduced. एक बार फिर से ऑप्शन देख लो। Flow of blood into aorta will slow down, flow, uh, sorry, the pacemaker will stop working, blood will flow करेगा बैक इनटू लेफ्ट एट्रियम, सिर्फ लेफ्ट एट्रियम की बात करी है। Flow of blood into pulmonary artery will reduced, will be reduced. Nitin ने बोला है ऑप्शन नंबर डी। पहले तो मुझे ये बताएं कि कॉर्डे टेंडिनाई कहां पे होते हैं या क्या होते हैं, <coughs> पहले तो ये बताओ, आइडिया है या नहीं है कॉर्डे टेंडिनाई का? क्या होता है कॉर्डे टेंडिनाई? एक बारी मैं आप लोगों को उसका दिखाई देता हूं, ठीक है, रुको एक मिनट, हार्ट का स्ट्रक्चर देख लेते हैं एक, ठीक है, ह्यूमन हार्ट क्रॉस सेक्शन। चलो जी, ठीक है, यहां पे आप लोगों को दिख जाएगा कॉर्डे टेंडिनाई अच्छे तरीके से। एनसीईआरटी और ऐड कर देते हैं तो एनसीईआरटी का ही डायग्राम आ जाएगा। हम्म, आ गया। ये वाला भी देख सकते हैं वैसे तो, बट ये वाला भी देख लो, एक बार देख लेता हूं मैं कौन सा साफ दिख रहा है हम लोगों को। ठीक है, इसको दिखा देते हैं। चलो जी, सो यहां पे अगर आप देखेंगे इसको, ठीक है, ध्यान से अगर आप देखेंगे इसको, इस इमेज को ध्यान से देखो, यहां पे देखो वेंट्रिकल्स के ऊपर आप लोगों को ना प्रोजेक्शन ही दिख रही हैं। इन प्रोजेक्शंस को हम क्या कहते हैं? पेपिलरी मसल्स। वेंट्रिकल्स के अंदर इनफोल्ड्स बने होते हैं, इन प्रोजेक्शंस को हम क्या कहते हैं? Papillary muscles. पेपिलरी मसल से आप लोगों को व्हाइट इलास्टिक जैसे स्ट्रक्चर्स दिख रहे हैं। दीज व्हाइट इलास्टिक स्ट्रक्चर्स को हम कहते हैं कॉर्डे टेंडिनाई। कॉर्डे टेंडिनाई असल में हमारे वाल्व से, जो ट्राइकस्पिड वाल्व होते हैं और बाइकस्पिड वाल्व होते हैं, तो कॉर्डे टेंडिनाई हमारे वाल्व को बेसिकली पकड़ के रखते हैं ताकि वाल्व जो है हमारे ऊपर की तरफ ना चले जाए, एट्रियम्स में ना चले जाए। अगर वेंट्रिकल प्रेशर लगाएगा तो वाल्व प्रेशर से ऊपर की तरफ ना चले जाए, ठीक है। तो असल में कॉर्डे टेंडिनाई जो होता है वाल्व को एट्रियम्स में जाने से रोकता है, वाल्व को टूटने से या वाल्व को मुड़ने से रोकता है कॉर्डे टेंडिनाई। अगर कॉर्डे टेंडिनाई नहीं होगा तो हमारा वाल्व एट्रियम के अंदर मुड़ जाएगा, और अगर वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारा ब्लड जो है एट्रियम्स में चले जाएगा, दोनों एट्रियम्स के अंदर चले जाएगा, ठीक है। अब अगर एट्रियम के अंदर ब्लड जाएगा तो जाहिर सी बात है कि पल्मोनरी आर्टरी के अंदर उतना ब्लड नहीं जा पाएगा, क्योंकि अगर वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो आधा ब्लड वापस एट्रियम में चले जाएगा, आधा ब्लड पल्मोनरी आर्टरी या एओर्टा में चले जाएगा। तो अब इस हिसाब से हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या बनता है, क्या नहीं बनता है, उसके हिसाब से हम देखते हैं, ठीक है। चलो जी, अब यहाँ पे बोला गया था क्या, the flow of blood into aorta will be slow down, ठीक है। अच्छा, the flow of, sorry, the pacemaker will stop working, the blood will tend to flow back into left atrium, the flow of blood into pulmonary artery will be reduced. अब यहाँ पे थोड़ी सी इन्होंने क्या कहते हैं ना, ये देखो, if due to some injury chordae tendineae of tricuspid, तो ये ट्राइकस्पिड की बात कर रहे हैं। ट्राइकस्पिड हमारा राइट हैंड साइड पे होता है, ठीक है, ट्राइकस्पिड हमारा राइट हैंड साइड पे होता है, तो ये लेफ्ट वाला तो हटा दो यहाँ से, ठीक है, flow of, uh, blood back into left atrium वो तो हटा दो क्योंकि वो वाला सही काम कर रहा है, ओके। और हमारा जो लेफ्ट वेंट्रिकल होता है वो ब्लड को, सॉरी राइट वेंट्रिकल जो होता है हमारा ब्लड को पंप करता है पल्मोनरी आर्टरी में, तो पल्मोनरी आर्टरी के साथ ही प्रॉब्लम आ सकती है क्योंकि जब लेफ्ट, अ, राइट वेंट्रिकल ब्लड को पंप करेगा तो आधा ब्लड वापस राइट एट्रियम में चले जाएगा और आधा ब्लड जाएगा किसमें, पल्मोनरी आर्टरी में। तो डी वाला जो ऑप्शन होगा हमारा वो करेक्ट होगा। ज्यादा डिटेल में इसलिए समझा रहा हूं क्योंकि कल को आप लोगों से कोई पूछे कि chordae tendineae of left hand side damage हो गए हैं तो उसमें क्या देखने को इफेक्ट मिल सकता है, तो ऐसे सवाल भी आप लोगों से एग्जाम में पूछ लिए जाएँगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चंस पे आते हैं हम लोग। क्वेश्चंस बस खत्म होने वाले हैं, ज्यादा कुछ बचे नहीं है, ठीक है। चलो जी, इस क्वेश्चन में हम लोगों से पूछा है इन ह्यूमन ब्लड पास करता है from post caval to diastolic right atrium of heart due to. Post caval के क्वेश्चंस हमारे नहीं आते हैं, पहले आते थे, ठीक है, तो बहुत ही पुराना क्वेश्चन है 2008 का, इसको रहने दो, पोस्ट कैवल का क्वेश्चन नहीं आएगा। ये देख लेते हैं सिस्टमिक हार्ट। सिस्टमिक हार्ट क्या होता है, वैसे तो enteric heart in lower vertebrates, ठीक है, ये भी क्वेश्चन हमारा थोड़ा एवोल्यूशन वाले पॉइंट ऑफ व्यू से है, ये रहने देते हैं अभी इसको, इसको हम लोग एनिमल किंगडम वगैरह में कवर कर लेंगे। ये बताओ मेरे को, बंडल ऑफ हिस जो होता है हमारा, ये क्या होता है? इस network of nerve fibres distributed in ventricles, ये बताओ। Nerve fibres found throughout the heart, muscle fibres distributed throughout the heart, या muscle fibre only found in ventricular valve. तो बंडल ऑफ हिस हमारे क्या होते हैं ये बताने हैं। इन क्वेश्चंस को, ये जो सिस्टमिक हार्ट है, ठीक है, सारी चीजें जो हैं, मैं आप लोगों को ये एनिमल किंगडम वाले चैप्टर में करवा दूँगा, तो उसके लिए परेशान मत होना। उन लोगों ने वहां का कॉन्सेप्ट यहाँ पे दे दिया है, ठीक है, तो एग्जाम में ऐसे पहले कर देते थे। सो, अभी पहले मेरे को ये बताओ इस क्वेश्चन का क्या आंसर होगा हमारा, bundle of His network of हमारा किसका है, नर्व का है या मसल का है? तो पहली बात तो मसल्स के होते हैं, तो नर्व वाला तो ऑप्शन ही हटा देते हैं, नर्व वाले दोनों ऑप्शन यहाँ से गायब कर दो। Muscle fibre distributed throughout the heart और muscle fibre found only in the ventricle wall. तो हमारे जो बंडल ऑफ हिस होते हैं वो सिर्फ वेंट्रिकल वॉल्स पे दिखते हैं, ठीक है, throughout the heart wall नहीं होते, क्योंकि ऊपर की तरफ हमारा एसए नोड होता है तो एट्रियल फाइबर्स वगैरह बनाता है वो, तो सिर्फ उस पर नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर बेटा Harshita, throughout the heart wall थोड़ी ना होता है बंडल ऑफ हिस, वेंट्रिकल्स की तरफ होते हैं ना, ऊपर की तरफ तो एसए नोड है, एसए नोड अपना इंटरनोडल पाथवेज बनाता है, ठीक है। बंडल ऑफ हिस तो हमारी शुरुआती कहां से होती है, एवी सेप्टम से, एवी बंडल नीचे की तरफ वेंट्रिकल्स की तरफ, तो ऑप्शन नंबर डी होगा, सी नहीं होगा, ठीक है।
चलो 53 पे आते हैं। 53 में पूछा गया है कि in mammals histamine is secreted by fibroblast and basically histocytes, lymphocytes या मास्ट सेल्स। सो हिस्टामिन कौन रिलीज करता है? एक तो हमको पता है बेसोफिल्स करते हैं और एक और सेल करता है। इन चारों में से कौन सा सेल है फटाफट बताएंगे, ठीक है। फाइब्रोब्लास्ट, हिस्टोसाइट्स, लिम्फोसाइट्स या मास्ट सेल, कौन से सेल्स हमारे रिलीज करते हैं हिस्टामिन? मास्ट सेल्स, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, चलो जी, इसमें हम लोगों से पूछा गया है कि करेक्ट सीक्वेंस जो होगा वो क्या होगा, ठीक है, पल्स का या हमारे हार्ट बीट का। एवी नोड, एवी नोड से तो शुरुआत ही नहीं होती है तो एवी नोड को तो हटा देते हैं, ये दोनों ऑप्शन यहां से हटा देते हैं। एसए नोड, पुरकेंजी फाइबर्स, ठीक है, एसए नोड के बाद पुरकेंजी फाइबर्स नहीं आता है। SA node, AV node, bundle of His, Purkinje fibres, उसके बाद हार्ट मसल्स, ये हमारा करेक्ट चॉइस है। Option number D is correct खुशी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे हमारा क्या है वो देखते हैं। पेस मेकर ऑफ हार्ट हमारा क्या कहलाता है? Again a very easy question. SA node को पेस मेकर कहते हैं और एवी नोड को पेस सेटर कहते हैं। प्लीज इस चीज को याद रखना, SA node is pacemaker and AV node जो होता है पेस सेटर होता है, वो पेस सेट करके रखता है, ठीक है। Option number C is the correct choice. Next question यहाँ पे हम लोगों का क्या है कि डब साउंड जो होता है हमारा, ठीक है, लब और डब होता है, असल में डब लिख दिया उन्होंने, डी यू बी होता है। डब साउंड किस वजह से होता है और we can say second sound किस वजह से प्रोड्यूस होता है? Again the same question, second sound जो होता है हमारा, it is because of the closure of semilunar valves. अगर लब साउंड पूछते तो वहां पे हम both A and B mark करते। लब साउंड के अंदर हमारा ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व और we can say AV valve दोनों का रोल होता है। ओके चलो जी, यहाँ पे क्या पूछा गया, tricuspid valve is found between, again easy question है, ट्राइकस्पिड वाल्व कहाँ देखने को मिलता है? राइट हैंड साइड, ट्राई और बाय, ठीक है, tricuspid bicuspid right hand side पे देखने को मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग, जल्दी जल्दी जरा फिनिश करते हैं इसको। अब थोड़ा ब्लड वेसल्स के ऊपर क्वेश्चंस आ रहे हैं हमारे। ब्लड प्रेशर जो होता है पल्मोनरी आर्टरी के अंदर वो कैसा होता है? More than the carotid artery, more than in pulmonary vein, less than in the vena cava, same as in the aorta. तो हमारा जो ब्लड प्रेशर होता है किसके अंदर? पल्मोनरी आर्टरी के अंदर। पल्मोनरी आर्टरी देखो कहां से निकलती है, पहली बात तो राइट वेंट्रिकल से निकलती है और लंग्स के पास ब्लड लेके जाती है, ठीक है। आर्टरी है, ब्लड लेकर के जा रही है, तो प्रेशर वेन से तो ज्यादा ही होगा। More than in the carotid artery, carotid जो होती है हमारी वो उसको सप्लाई करती है ब्लड किसको? हार्ट को। पूछा बोला गया more than pulmonary vein, pulmonary vein से ज्यादा, वेन से तो ज्यादा होगा ही नहीं, ना ही वेना कावा, वेना कावा यानी कि बी और सी तो हटा देते हैं, बचा है हमारे पास बेटा वेन से ज्यादा कैसे हो सकता है?
अच्छा एक मिनट रुको, sorry sorry sorry, pulmonary artery, artery away from heart, हाँ सही है, अपना राइट वेंट्रिकल से ब्लड लेके जाती है लंग्स के पास। पल्मोनरी वेन जो होती है हमारी वो लंग्स से ब्लड लेकर के आती है, ठीक है। आर्टरीज ब्लड को अवे फ्रॉम हार्ट लेके जाती हैं, वेन्स ब्लड को टुवर्ड्स हार्ट लेकर के आती हैं। सो वेना कावा वाला तो हटा देते हैं, बचा हमारे पास दो ऑप्शंस, दैट इज, सॉरी इसमें भी देख कंपेयर करते हैं, अभी एक मिनट रुक जाओ। सेम एज आउटा, आउटा के कंपैरिजन में सेम ब्लड तो नहीं हो सकता है, क्योंकि आउटा जो होता है उसके अंदर प्रेशर ज्यादा होगा, क्योंकि वो ज्यादा राइट लेफ्ट वेंट्रिकल ज्यादा प्रेशर से कॉन्ट्रैक्ट करता है, उसको पूरी बॉडी में सप्लाई करना होता है, तो उसको हटा देते हैं। वेना कावा से कम होगा, वेना कावा से कम नहीं होगा, वेन से ज्यादा होगा। मोर देन पल्मोनरी वेन, हाँ हो सकता है। मोर देन कैरोटिड आर्टरी, ठीक है, कैरोटिड आर्टरी से ज्यादा कह सकते हैं, वैसे नहीं होगा, ठीक है। तो हम लोगों को ऑप्शन नंबर बी की तरफ जाना पड़ेगा, more than that in pulmonary vein, ठीक है। कैरोटिड आर्टरी का मतलब पल्मोनरी वेन का कैरोटिड आर्टरी से भी ज्यादा होता है। कैरोटिड आर्टरी वो होती है जो हार्ट को ब्लड सप्लाई करती है, ठीक है, वो हार्ट को ब्लड सप्लाई करे, उसके अंदर थोड़ा सा प्रेशर कम होता है, इसका पल्मोनरी वेन से भी ज्यादा होता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, option number B, more than the pulmonary vein. Option number B हमारा यहाँ पे करेक्ट चॉइस होगा। अच्छा, फिफ्टी नाइन्थ पे आते हैं। In mammal which blood vessel would normally carry largest amount of urea? सबसे ज्यादा यूरिया कहाँ पे होता है? हमारा dorsal aorta, hepatic vein, hepatic portal vein और रीनल वेन। सबसे ज्यादा यूरिया कहाँ पे होता है? थोड़ा लॉजिकल क्वेश्चन है एंड मेरे को पता है कि यहाँ पे हो सकता है बच्चे जो हैं, मतलब कुछ कुछ बच्चे जो हैं थोड़ा रीनल वेन की तरफ जाएँगे, लेकिन याद करो कि यूरिया का फॉर्मेशन कहाँ पे होता है। हमारी जो ऑर्निथाइन साइकिल होती है, दैट इज यूरिया साइकिल, वो कहाँ पे होती है? तो वो होती है हेपेटिक लिवर में, यानी कि हेपेटिक वेन। तो लिवर से जो वेन निकल रही है, लिवर से जो ब्लड निकल रहा है बेटा, हेपेटिक पोर्टल वेन वो होता है हर्षिता जो हेपेटिक पोर्टल सिस्टम को कनेक्ट करता है, यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन और लिवर को जो वेन कनेक्ट करती है उसको हम कहते हैं हेपेटिक पोर्टल वेन, ठीक है। तो वो न्यूट्रिशन लेकर के आती है कहाँ से? स्मॉल इंटेस्टाइन से, किसके पास? लिवर के पास। हेपेटिक वेन कौन सी होती है? जो लिवर से निकल रही है, लिवर के अंदर यूरिया फॉर्मेशन हो रहा है और वो निकल रहा है किसके थ्रू? हेपेटिक वेन के थ्रू। वो आती है फिर कहाँ पे? हमारा किडनी के पास आता है वो, मतलब पहले जाहिर सी बात है अपने हार्ट के पास जाएगा, फिर हार्ट उसको पंप करेगा टुवर्ड्स किडनी, फिर वहां पे फिल्ट्रेशन होगा। बट सबसे ज्यादा हमारा क्या कहते हैं आ, यूरिया जो है हेपेटिक वेन में होता है। अगर कल को हमसे कोई पूछे कि सबसे कम यूरिया किस में होता है, तो आपका आंसर क्या होगा उस केस में? रीनल वेन, क्योंकि रीनल वेन जो है पूरा फिल्टर्ड ब्लड लेके आती है, तो सबसे कम यूरिया रीनल वेन में होगा, ठीक है।
चलो जी क्वेश्चन नंबर 60 की तरफ आते हैं। अच्छा, यहाँ पे एक सर्कुलेशन के ऊपर क्वेश्चन दे रखा है, इसमें पूछा गया कि फिगर जो है शो कर रही है क्या, ए से डी सेगमेंट दे रखी है कुछ, आइडेंटिफाई द करेक्ट लेबल और फंक्शन। डी क्या रिप्रेजेंट कर रहा है ये बताना है, ए क्या रिप्रेजेंट कर रहा है ये बताना है, बी और सी। तो डी जो है हमारी, ठीक है, कहाँ पे जा रही है, बेसिकली लंग्स वगैरह के पास जा रही है। दिस इज पल्मोनरी आर्टरी, ये पल्मोनरी वेन है, ठीक है, यहाँ से वेना कावा आ रही है और यहाँ से हमारा अओर्टा जा रहा है। एक बार देख लेते हैं इन्होंने क्या क्या ऑप्शंस दे रखे हैं हम लोगों को। हाँ, यही दे रखे हैं और साथ में इन्होंने वो दे रखा है कि क्या क्या अपना पार्शियल प्रेशर वगैरह होता है। A pulmonary vein takes impure blood from body parts. Pulmonary vein जो होती है, पहली बात तो इम्प्योर ब्लड नहीं कैरी करती, पल्मोनरी वेन हमारी लंग्स से आती है जो कि प्योर ब्लड कैरी करती है। बी पल्मोनरी आर्टरी टेक करती है blood from heart to lungs, सही बात है। पार्शियल प्रेशर कितना होता है, 90 M M H G. Pulmonary artery जो होती है हार्ट से, यानी कि राइट वेंट्रिकल से लंग्स के पास ब्लड लेके जाती है फॉर ऑक्सीजनेशन। उसके अंदर 90 पार्शियल प्रेशर हो ही नहीं सकता, वो कैरी करती है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। वेना कावा टेक करता है blood from body parts to right auricle, यहाँ पे पार्शियल प्रेशर CO2 का कितना होता है, 45 होता है। हाँ, this can be right. Vena cava के अंदर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है और वहाँ पे CO2 का पार्शियल प्रेशर 45 के आसपास होता है। Aorta takes blood from heart to body parts, PO2 कितना होता है, 95 होता है। सो डी डोर्सल आओटा, ठीक है, डी हमारा डोर्सल आओटा कह रहा है और टेक्स कह रहा है blood from heart to body parts. D एक बार चेक कर लेते हैं हम। डी हमारा आओटा नहीं है तो लेबल इनकरेक्ट है डी वाला भी। बचा हमारा option number that is C, जहां पे बोला गया कि वेना कावा है और वो ब्लड को, डीऑक्सीजन ब्लड को लेके जाती है कहाँ पे, लंग, हार्ट के पास, तो सी करेक्ट है, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे क्वेश्चन जो हम लोगों से पूछा गया that is arteries are best defined as vessels जो कैरी करती हैं ब्लड अवे फ्रॉम हार्ट, ठीक है, ब्रेकअप इनटू कैपिलरीज जो रीयूनाइट करती है टू फॉर्म वेन्स, कैरी करती हैं blood from one visceral organ to another visceral organ, supply करती है oxygenated blood to different organs. अभी मैंने बोला था कि आर्टरीज और वेन्स में बेसिक जो डिफरेंस है वो उतना ही है। आर्टरीज जो होती हैं ब्लड को अवे फ्रॉम हार्ट लेके जाती हैं, वेन्स टुवर्ड्स हार्ट लेके आती हैं। आर्टरीज की वॉल्स थिक होती हैं, वेन्स की वॉल थिन होती है। आर्टरीज के अंदर आप लोगों को हाई प्रेशर से ब्लड फ्लो करता हुआ दिखेगा, वेन्स के अंदर ब्लड लो प्रेशर से फ्लो करता है, इसलिए वेन्स के अंदर वाल्व प्रेजेंट होते हैं, आर्टरीज के अंदर वाल्व नहीं होते हैं। इन्होंने कहा है कि breakup into capillaries which return to form vein. बेटा कहाँ गए हमारे आ, नितिन, अगर आपको याद होगा तो हमारा जो हिपैटिक पोर्टल सिस्टम है, तो portal system hepatic portal vein जब वो लिवर को ब्लड सप्लाई करती है तो वो भी कैपिलरीज में ब्रेक करती है। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ हमारी आर्टरी ही कैपिलरी में ब्रेक करती है। Arteries is best defined as the vessels जो ब्लड को लेके जाए away from heart. Option number A ही हमारा करेक्ट होगा, ठीक है, बी नहीं होगा।
Veins are best defined as vessels जो कैरी करती हैं ब्लड को टुवर्ड्स हार्ट। ओके, चलो जी नेक्स्ट यहाँ पे हमारा जो क्वेश्चन है दैट इज 62। इसमें क्या पूछा गया है, which of the following is the correct measurement या correct statement regarding blood pressure. 100 और 55 एम एम एच जी होता है, is considered as ideal pressure, नहीं। 105 और 50 ये भी नहीं होता है। एक्टिव तो बिल्कुल नहीं होता है, ठीक है, लो है। अ, 190 और 110 makes harm to vital organs like brain and kidney, हाँ हो सकता है। 130 एंड 90 जो होता है H G is considered as high and require treatment. Basically हमारा कितना होता है, देखो, uh, 120 और 80 के आसपास होता है, ठीक है। सो 120, 80 या 70 कह लो नॉर्मल होता है हमारा। 130 इतना हाई नहीं है कि इसके लिए ट्रीटमेंट की जरूरत पड़े, बट 190 और 110 it is hypertension stage 3 कह लो या 2 कह लो, जहाँ पे हमारे वाइटल ऑर्गन्स जो हैं ब्रेन और किडनी उसको डैमेज हो सकता है। So option number C here is the correct choice. Okay ठीक है, अब थोड़ा सा इधर आ जाते हैं, नीचे क्वेश्चंस हैं। हाँ चलो जी, नाउ यहाँ पे ठीक है, पल्मोनरी आर्टरी डिफरेंट होता है from pulmonary vein. Again vein और आर्टरीज में सिंपल सा क्वेश्चन, सिंपल सा डिफरेंस होता है। यहाँ पे एक बार देख लेते हैं। Pulmonary artery away from heart को ब्लड लेके जाती है, यानी कि पल्मोनरी आर्टरी का जो काम होता है वो ब्लड को लेके जाती है लंग्स के पास, वेन्स लेकर के आती है लंग्स से हार्ट के पास। Larger lumen, thick muscular walls, no endothelium और वाल्व। देखो, इसमें क्या है कि इन्होंने थोड़ी सी गड़बड़ कर रखी है। आर्टरीज और वेन्स में बहुत सारे डिफरेंस होते हैं। वेन्स के अंदर थोड़ा ल्यूमन ज्यादा भी होता है, ठीक है। मैं इसको यहाँ पे लिख देता हूँ, आप अगर चाहें तो उसको नोट कर लो एक बार, सारे के सारे क्या कहते हैं इसके नोट बना लेना, ठीक है। एक मिनट रुको, हाँ आर्टरीज और वेन्स की थोड़ी बहुत कहानी लिख देता हूं मैं। आर्टरी और वेन्स, ठीक है। तो वेन्स जो होती हैं हमारी, इनकी वॉल्स जो होती हैं वो कैसी होती हैं, थिन होती हैं, थिन वॉल होती हैं। तो इनके अंदर स्पेस या आप कह सकते हैं ल्यूमेन जो होता है वो ब्रॉड होता है, ब्रॉड होता है। ब्लड इनके अंदर लो प्रेशर से फ्लो करता है, ब्लड इनके अंदर लो प्रेशर से फ्लो करता है। और इनके अंदर प्रेजेंट होते हैं वाल्व जो प्रिवेंट करते हैं बैक फ्लो, जो बैक फ्लो को क्या करते हैं, बैक फ्लो को प्रिवेंट करते हैं। अगर मैं बात करूं आर्टरीज की, तो आर्टरीज के अंदर वॉल्स थिक होती हैं। अब क्योंकि वॉल थिक है तो थोड़ा सा मोटी वॉल है, तो उसका जो ल्यूमन होता है थोड़ा सा पतला होता है, ल्यूमन थोड़ा सा नैरो होता है, ठीक है। ब्लड यहाँ पे हाई प्रेशर से फ्लो करता है, And second thing is valve यहाँ पे एब्सेंट होते हैं। बस ये चारों पॉइंट्स याद रखने हैं हमेशा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। ओके, आप लोगों से क्वेश्चंस और इनके बेसिस पे ही क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। चलो जी, पल्मोनरी आर्टरी कैसे डिफरेंट होती है पल्मोनरी वेन से? आर्टरी के अंदर लार्जर ल्यूमेन होता है? नहीं। थिक मस्कुलर वॉल होती है? हाँ। दोनों नो एंडोथीलियम, एंडोथीलियम होता है। वाल्व <coughs> नहीं, <coughs> नहीं होते हैं, वेन्स में होते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी यानी कि thick muscular wall correct choice है। चार पॉइंट के बेसिस पे अपना काम हो जाएगा, ठीक है। सर ट्वेल्थ क्लास कब स्टार्ट करोगे? ट्वेल्थ क्लास नितिन स्टार्ट करेंगे, मतलब बेसिकली अब उसको हम जल्दी थर्ड ऑफ अप्रैल से स्टार्ट करेंगे, ठीक है, उसके आसपास से ही। एक बारी क्या कहते हैं, हमारा जो Doubtnut का learn and fun class eleventh and twelfth वाला चैनल जो है उससे जुड़े रहना, ठीक है। वहाँ पे आप लोगों को मतलब भाई को बोल देना, क्या कहते हैं कि उसको ज़रा सब्सक्राइब कर लेंगे, ठीक है। तो वहाँ पे मैं ट्वेल्थ क्लास की जो भी इन्फॉर्मेशन होगी सारी की सारी पब्लिश करते रहूँगा। Learn and fun class twelfth का चैनल है अलग से, ठीक है, तो वो सर्च कर लेंगे, वहाँ पे उनको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी, ठीक है। बट अभी बीच में थोड़ा बहुत कुछ गाइडेंस सेशन निकालेंगे वहाँ पे, ताकि ट्वेल्थ के बारे में पहले एक आइडिया दे दें, उसके बाद शुरू करेंगे, ठीक है। तो most probably first week of class, sorry first week of April से शुरू हो जाएगा, ओके। चलो जी आगे चलते हैं। Now the thickening of walls of arteries is called, जब आर्टरीज के वॉल की थिकनिंग हो जाती है, और इस क्वेश्चन को थोड़ा क्या कहते हैं इन्होंने अलग तरीके से भी दे रखा है, आप इसको ऐसे से भी समझिए, जब आर्टरीज की वॉल में फैट का डिपोजिशन हो जाता है तो उस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, अर्थराइटिस और एथेरोस्क्लेरोसिस, एनायूरियसम क्या कहते हैं, या बोथ ए एन सी। अर्थराइटिस तो बोन्स की डिसीज है, ठीक है। एनायूरिज्म ये मैंने पहली बार ही सुना है, सही बताऊं तो। एथेरोस्क्लेरोसिस मेरे को पता है कि जब फैट का या कोलेस्ट्रॉल का डिपॉजिट हो जाता है, ठीक है, on the wall of arteries, तो उनकी वॉल थिक हो जाती है, that condition is called atherosclerosis, ठीक है। अडल्ट, एक मिनट, अडल्ट ह्यूमन जो होता है with average health has systolic and diastolic pressure as, so adult में कितना होता है, एक नॉर्मल ह्यूमन के अंदर अडल्ट में या कह सकते हैं प्रेशर जो होता है, ब्लड प्रेशर कितना होता है, सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक पूछा गया है। 80 एंड 80 सेम तो होता नहीं है, 70 120 नहीं, 120 80 50 80, तो 120 हमारा होता है वेंट्रिकुलर प्रेशर और 80 जो होता है हमारा सिस्टोलिक प्रेशर होता है, ठीक है, या इस बेसिस पे 120 बाय क्या कहते हैं अपना 80 M M of H G pressure होता है, ठीक है। क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम किसमें देखने को मिलता है, जहां पे ब्लड फ्लो करता है विद इन ब्लड वेसल्स, तो कॉकरोच आर्थ्रोपोड से बिलोंग करता है, open circulatory system. Mosquito insect open circulatory system, house fly again insect open circulatory system. बचा हमारा टैडपोल और फिश, ये हमारे बिलोंग करते हैं एम्फीबियंस से, ठीक है। यहाँ पे हम लोगों को क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम देखने को मिलता है, ठीक है। चलो जी, ज्यादा टाइम नहीं लेंगे क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन है।
और बहुत देर हो गई है, क्लास बहुत लंबी हो गई है, इसको थोड़ा खत्म करते हैं फटाफट फटाफट। Walls of blood capillaries is formed of endothelial cells की बनी है ब्लड कैपिलरीज की वॉल, काफी आसान था। हेमोसाइट्स अलग सेल्स हैं, पैरेटल्स ऑक्सेंटिक स्टमक में देखने को मिलते हैं। स्प्लीनिक आर्टरी कौन सी होती है, ये एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, ठीक है। अराइज करती है फ्रॉम एंटीरियर मेसेंट्रिक आर्टरी। वैसे ये वाला क्वेश्चन रहने दो, डिफरेंट टाइप ऑफ आर्टरीज के ऊपर क्वेश्चन नहीं आएंगे, ठीक है, अब नहीं आते हैं, पहले आते थे। ओके, यहाँ पे क्वेश्चन दे रखा है हमें कि वेन के अंदर कौन कौन सी लेयर होती है, ठीक है। वेन पोजेस करती है लार्ज ल्यूमेन, क्यों? ट्यूनिका मीडिया, ट्यूनिका एक्सटर्ना और सिंगल। यहाँ देखो वेसल्स जो होती हैं उसके अंदर तीन लेयर होती हैं, tunica externa, tunica media, tunica interna, यानी कि एक्सटर्नल लेयर, मीडियम लेयर और इंटरनल लेयर, ठीक है। सो वेन्स जो होती हैं उसमें क्या होता है कि ट्यूनिका मीडिया जो होती है थोड़ी पतली होती है। Tunica media and tunica externa form करते हैं सिंगल कोट। ट्यूनिका मीडिया जो होता interna and tunica media form the single coat, ठीक है। Tunica interna, media and externa are thin, tunica media is thin. तो वेन्स जो होती है उसके अंदर ट्यूनिका मीडिया जो होता है वो थिन होता है। वहीं पे आर्टरीज की बात करें तो वहां पे ट्यूनिका मीडिया जो होता है दैट इज थिक। तो मेन डिफरेंस एक ये भी है, इसको भी नोट कर लेना कि ट्यूनिका मीडिया जो होता है इन केस ऑफ वेन्स वो थिन होता है और आर्टरीज के केस में थिक होता है। ओके, चलो जी, आर्टरीज कैरी करती हैं oxygenated blood except, again a very simple question, जो हमारा पल्मोनरी आर्टरी है वो राइट वेंट्रिकल से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर के जाता है, ठीक है। सो आसान क्वेश्चन है ये, इसमें कुछ मुश्किलें नहीं है। यहाँ पे आते हैं हम, हमारे कितने क्वेश्चंस रह गए हैं, ठीक है। लिम्फ वगैरह वाला क्वेश्चन देख लेते हैं एक बार, इसको डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे पूछा गया है कि which of the following statement for lymph is true. WBCs and serum जो होते हैं प्रेजेंट होते हैं इसमें, all component of blood except RBCs and some proteins, RBCs, WBCs and plasma, RBCs नहीं होते हैं, डब्ल्यू, यहाँ पे भी आरबीसीज दे रखे हैं, ये ऑप्शन हटा देते हैं। WBCs and serum, plasma proteins भी होती हैं, तो ऐसा नहीं कि सिर्फ सीरम होता है इसके अंदर। तो option number B, all components of blood except हमारा क्या, RBCs and some proteins. RBCs को छोड़ करके और कुछ प्रोटीन्स को छोड़ करके सारी की सारी चीजें सेम होती है लिम्फ के बीच में और, अ, ब्लड के बीच में। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे हमारा क्या है, which of the following is not the main function of lymph gland, forming of WBC and forming of antibodies, forming of RBCs और डिस्ट्रॉइंग ऑफ बैक्टीरिया। तो डब्ल्यूबीसीज जहां पे होंगे बैक्टीरिया को डिस्ट्रॉय करेंगे। लिम्फ का आरबीसीज के साथ कोई भी नाता नहीं है, कोई भी रिश्ता नहीं है, ये बात हमेशा याद रखना है। तो अगर कहीं पे लिम्फ के साथ आरबीसी की बात हो रही है तो उसको पहले ही काट देना। तो ऑप्शन नंबर सी मैं आग बंद करके हटा देता हूं।
ओके, चलो जी अगले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट इधर ही है सीधा, बस ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, इसके बाद डिसऑर्डर्स रह गए हैं और मेरे ख्याल से यही लास्ट क्वेश्चन है हमारा 76, तो जल्दी कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे पूछा गया है कि लिम्फ जो होता है इसका क्या फंक्शन है, ट्रांसपोर्ट करता है ऑक्सीजन टू ब्रेन, ट्रांसपोर्ट करता है CO2 to the lungs, return करता है the interstitial fluid to blood, return करता है WBCs and RBCs to the lymph nodes. RBCs की बात हो रही है, डी वाला ऑप्शन हटा दो। ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट नहीं करता है, CO2 को भी ट्रांसपोर्ट नहीं करता है। लिम्फ एक मिडल मैन की तरह काम करता है। अगर ब्लड ऑक्सीजन लेकर के आ रहे हैं तो ब्लड से ऑक्सीजन पहले लिम्फ के पास जाती है, फिर सेल्स के पास जाती है, तो it is a middle man. दूसरा इसका मेन इंपॉर्टेंट जो फंक्शन है इंटरस्टिशियल फ्लूइड, जो फ्लूइड हमारा सेल्स के बीच में इकट्ठा हो जाता है वो पूरा लिम्फ बन के ही लिम्फेटिक वेसल्स के थ्रू वापस से ब्लड वेसल्स में जाता है। तो यहाँ पे आप ऑप्शन सी सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे हमारा question topic of disorders of circulatory system आ गया है। यहाँ पे again which are the cases of erythroblastosis fetalis, तो वही केस है कि किस केस में एरिथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस हो सकता है। तो फादर जब आर एच पॉजिटिव हो, ठीक है, और मदर आर एच नेगेटिव हो, या यहाँ पे फीटस का दे रखा है, हाँ, तो मदर अगर आर एच नेगेटिव मदर है उसको आर एच पॉजिटिव फीटस हो जाएगा, तो उस केस में हम लोगों को देखने को मिलेगा, या आर एच पॉजिटिव फादर और आर एच नेगेटिव मदर उस केस में भी देखने को मिलेगा, ठीक है। अगर पॉजिटिव मदर है और नेगेटिव फीटस है तो देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे दे रखा है both mother and foetus negative, दोनों सेम होंगे तो नहीं देखने को मिलेगा, दोनों सेम है नहीं देखने को मिलेगा, और पॉजिटिव मदर के अंदर नेगेटिव फीटस होता है तो भी देखने को नहीं मिलता, नेगेटिव मदर के अंदर पॉजिटिव फीटस होगा तो देखने को मिलेगा, ठीक है। चलो जी आगे चलते हैं, इस तरफ आ जाते हैं, कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे भी दे रखे हैं। कॉन्टिन्यूस ब्लीडिंग जो होती है from injured part of bodies due to, कर दिया हम लोगों ने क्वेश्चन पहले ही, विटामिन के। Blood cancer is also known as, so blood cancer को हम ल्यूकेमिया भी बोलते हैं। और ठीक है, और क्वेश्चंस नहीं है। अच्छा एक चीज कर लेना, पीडीएफ तो मैं आप लोगों को शेयर कर ही दूंगा, एक चीज बस कर लेना छोटी सी, जो हमारे वो है ना हार्ट फेलियर और मतलब कार्डियक अरेस्ट, ठीक है, और जो होते हैं मतलब हार्ट फेलियर हो गया हमारा, मेरे को याद क्यों नहीं आ रही, हाँ हार्ट फेलियर हो गया, कार्डियक अरेस्ट हो गया, और इन सब के बारे में बेसिक डिफरेंस, ठीक है, दे रखा है एनसीईआरटी के अंदर एक लाइन के अंदर कि क्या होता है, वो रीड कर लेना, ठीक है। कभी-कभी वहां से क्वेश्चन बन जाता है, तो एग्जाम में अगर पूछेंगे तो आप उसको मार्क कर पाएंगे, ठीक है, तो वो रीड कर लेना, ठीक है। सो बाकी यहाँ पे हमने इस चैप्टर को खत्म कर दिया। कल हम लोग डाइजेशन के और ब्रीदिंग के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे, तो कल उन चैप्टर के भी क्वेश्चंस करके खत्म कर देंगे, ठीक है। सेम टाइम पे यानी कि 12 बजे मिलते हैं, तब तक के लिए ध्यान रखिए and thank you so much.